भारत स्वाभिमान के सभी सम्माननीय कार्यकर्ता मित्रों, आज मुझे आपके सामने एक विषय प्रस्तुत करना है और वो विषय है भारत में विदेशी कंपनियों की लूट। ये विषय अपने भारत स्वाभिमान के जो नीतियाँ हैं, उद्देश्य हैं, उनका सबसे प्रमुख विषय है। आप अगले पाँच दिन लगातार परम पूजनीय स्वामी जी का जब बार बार प्रवचन सुनेंगे सुबह के सत्र में या दोपहर के सत्र में तो स्वामी जी आपको एक संकल्प करा के भेजेंगे। वो संकल्प अगर आप ध्यान से सुनेंगे तो उस संकल्प में तीन बातें हैं। पहला संकल्प है कि प्रतिदिन मैं, माने आप, हम सब एक घंटे योग और प्राणायाम करेंगे, ये पहला संकल्प है। दूसरा संकल्प है कि हम अपने जीवन में खुद प्राणायाम करेंगे एक घंटे, योग करेंगे। और दूसरों को भी एक घंटे कम से कम योग और प्राणायाम कराएँगे। तो ये पहले संकल्प का दूसरा हिस्सा है। दूसरा संकल्प है कि हम अपने जीवन में यम नियम का पूरी तरह से पालन करेंगे। और तीसरा और आखिरी संकल्प है कि अपने जीवन में स्वदेशी वस्तुओं के उपयोग का पूर्ण आग्रह रखेंगे शून्य तकनीकी के क्षेत्र में। शून्य तकनीकी आप सब समझते हैं, जिस काम को करने में, जिस वस्तु को बनाने में बड़ी मशीनों की ज़रूरत नहीं पड़ती, वो सब शून्य तकनीकी। तो हम अपने जीवन में शून्य तकनीकी से बनी हुई वस्तुओं को स्वदेशी कंपनियों की ही खरीदेंगे, विदेशी नहीं खरीदेंगे, ये तीसरा और आखिरी संकल्प आपको कराया जाएगा। तो आप सोचिए कि ये हमारे संकल्प का हिस्सा है कि हम स्वदेशी वस्तुओं का उपयोग करें अपने जीवन में और दूसरों को भी उपयोग करने के लिए प्रेरित करें। तो आखिर ये एक ज़रूरत हमें क्यों पड़ रही है स्वदेशी वस्तुओं का उपयोग करने की अपने जीवन में और दूसरों को उपयोग करने के लिए प्रेरित करने की उनके जीवन में? ये विषय हम ठीक से समझें और हम दूसरों को समझा सकें। उस दृष्टि से मैं आपसे कुछ बातें करूँगा। जो बातें आपको मेरी लगें, बहुत काम की हैं, उपयोग की हैं, उनको तुरंत आप लिख लें, क्योंकि बार बार ऐसे व्याख्यान नहीं हो पाते हैं। तो आप ज़रूर लिख लेंगे। कभी भी आप कॉपी खोल के देखेंगे तो याद आ जाएगा और किसी से बात करेंगे तो आप वो सब सूचनाओं को, जानकारियों को दूसरे को प्रेषित कर सकेंगे। तो इस दृष्टि से आपकी कॉपी पेन तैयार रहें, खुले रहें।
भारत देश में आज़ादी के बासठ साल के बाद हमें भारत स्वाभिमान की तरफ़ से या परम पूजनीय स्वामी रामदेव जी को स्वदेशी आंदोलन चलाने की ज़रूरत क्यों पड़ गई है? यहाँ से मैं बात शुरू करता हूँ। अगर आपने भारत का इतिहास पढ़ा होगा थोड़ा बहुत तो आपको भारत के इतिहास में यह बात पता चलेगी कि सन 1905 में इस देश में हमारे देश के एक बड़े महान क्रांतिकारी श्री लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ने स्वदेशी आंदोलन चलाया था। और इतिहास के पन्ने जब आप पलटेंगे तो पता चलेगा कि ऐसे ही एक महान क्रांतिकारी इस देश में श्री लाला लाजपत राय ने स्वदेशी आंदोलन चलाया था। और इतिहास को पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि भारत देश के एक महान क्रांतिकारी श्री विपिन चंद्र पाल ने स्वदेशी आंदोलन चलाया था। और इतिहास में आपने पढ़ा होगा, लाल बाल पाल, ये तीन नेताओं का <clears throat> तिकड़ी था। लाल माने लाला लाजपत राय, बाल माने विपिन चंद्र पाल, सॉरी, बाल माने श्री बाल गंगाधर तिलक और पाल माने श्री विपिन चंद्र पाल। ये तीन बड़े क्रांतिवीर नेता थे जिन्होंने सन 1905 में स्वदेशी आंदोलन चलाया था। और उस स्वदेशी आंदोलन में सबसे पहली सभा हुई थी पुणे में। महाराष्ट्र का पुणे नाम का शहर है। ये जो महाराष्ट्र से आए हुए कार्यकर्ता हैं, अगर पुणे के होंगे तो पुणे में एक बड़ा ऐतिहासिक स्थान है, उसका नाम है शनिवार वाड़ा। पुणे शहर के मध्य में एक बहुत बड़ा चौक है, बहुत बड़ा स्थान है शनिवार वाड़ा। वहाँ पर सन 1905 के दिसंबर महीने में सात तारीख को विदेशी कपड़ों की होली जलाई गई थी। और पूरे पुणे शहर से लोगों ने घर से अंग्रेज़ों के बनाए हुए कपड़े निकालकर वहाँ लाके जला दिए थे, अपनी इच्छा से। और वो आयोजन किया था श्री लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ने। लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक पुणे में ही रहते थे, उनका निवास स्थान पुणे में था। महाराष्ट्र के और पश्चिम भारत के उस समय के सबसे बड़े नेता थे। और जिस समय ये हुआ था, उस समय महात्मा गांधी भारत में नहीं थे। ये घटना है सन 1905 की। महात्मा गांधी भारत में आए सन 1915 में। तो गांधी जी के आने के 10 साल पहले इस देश में स्वदेशी आंदोलन शुरू हो गया। शुरुआत कैसे हुई? पुणे के शनिवार वाड़ा में 7 दिसंबर 1905 को विदेशी कपड़ों की होली जलाई गई और उसमें आग लगाई श्री बाल गंगाधर तिलक ने। वहाँ से यह आंदोलन शुरू हुआ। उसके बाद भारत के हर बड़े शहर में अंग्रेज़ी कपड़ों की होली जलाना लोगों ने शुरू कर दिया था। आपको सुनकर हैरानी होगी कि 1905 से यह आंदोलन शुरू हुआ एक शहर के एक मोहल्ले से।
और 1911 तक आते आते छह वर्ष में ये स्वदेशी आंदोलन संपूर्ण भारत देश के एक एक शहर में फैल गया। एक एक शहर में। पुणे में, मुंबई में, हैदराबाद में, सिकंदराबाद में, बेंगलोर में, मद्रास में, आगरा में, अलीगढ़ में, मेरठ में, सहारनपुर में, दिल्ली में, ऐसे भारत के लगभग 600 बड़े स्थानों पर ये पूरे तेज़ी से आंदोलन फैल गया। और आपको यह सुनकर भी हैरानी होगी कि श्रीमान लोक बाल गंगाधर तिलक एक बड़े नेता, लाला लाजपत राय दूसरे बड़े नेता और विपिन चंद्र पाल तीसरे बड़े नेता। विपिन चंद्र पाल बंगाल के बड़े नेता थे उस समय। लाला लाजपत राय उत्तर भारत के पंजाब, हरियाणा इसके लिए बड़े नेता थे और लोकमान्य तिलक महाराष्ट्र और पूरे पश्चिम भारत के। तीन नेताओं के कहने से आंदोलन शुरू हुआ और छह साल में इस आंदोलन के एक करोड़ चौबीस लाख कार्यकर्ता पूरे देश में तैयार हो गए। मात्र छह साल। आंदोलन क्या था? अंग्रेज़ों के बनाए गए कपड़ों का बहिष्कार करना है और अंग्रेज़ी कपड़े किसी के शरीर पर हों तो उतार कर जला देना है, किसी के घर में है तो निकाल कर जला देना है। हर तरह से अंग्रेज़ी कपड़ों का बहिष्कार करना है। और अंग्रेज़ी कपड़ों के अलावा अंग्रेज़ों की बनाई गई हर वस्तु का बहिष्कार करना है। उस जमाने में हमारे देश में ज़्यादातर चीज़ें जो थी ना, वो इंग्लैंड से आती थी बन के। कपड़ा इंग्लैंड से आता था, चीनी इंग्लैंड से आती थी, चीनी माने शक्कर, जिसको आज हम शुगर अंग्रेज़ी में कहते हैं, ये इंग्लैंड से आती थी। तो हिंदुस्तान के स्वदेशी आंदोलन के कार्यकर्ताओं ने अंग्रेज़ी कपड़े का जैसे बहिष्कार किया, वैसे अंग्रेज़ी चीनी का बहिष्कार कर दिया। लोगों ने चीनी खाना बंद कर दिया, आप सोच सकते। तो आप बोलेंगे, फिर क्या किया? अंग्रेज़ों की बनाई गई चीनी खरीदना तो बंद कर दिया और भारत के गांव-गांव के किसानों ने उसके विकल्प में गुड़ बनाना शुरू कर दिया और गुड़ खाकर अपना जीवन चलाना शुरू कर दिया। अंग्रेज़ी चीनी नहीं खाएँगे, अंग्रेज़ी कपड़े नहीं पहनेंगे। अंग्रेज़ों के देश में से उस जमाने में ब्लेड आता था भारत में, दाढ़ी बनाने वाला। तो भारत के लोगों ने अंग्रेज़ी ब्लेड से दाढ़ी बनाना बंद कर दिया और भारत के नाइयों ने भी अंग्रेज़ी ब्लेड से दाढ़ी बनाना बंद कर दिया और उसकी जगह भारत में उस तरह बना लिया उन्होंने। उस तरह आप जानते हैं? जिसको ऐसे ऐसे करके तेज करते हैं तो उस तरह से दाढ़ी बनाना शुरू कर दिया अंग्रेज़ी ब्लेड का पूरी तरह से बहिष्कार। एक भी नाई की दुकान पर सन 1905 में कोई जाता था दाढ़ी बनाने के लिए तो उस तरह से दाढ़ी बनाई जाती थी। ब्लेड बंद कर दिया इस्तेमाल करना। इसी तरह से अंग्रेज़ों के देश से बनकर एक चीज़ आती थी जिसको नील कहते हैं। नील की खेती भारत में होती थी, उसका कच्चा माल यहाँ से इंग्लैंड जाता था और फिर नील बन के आता था, जो कपड़े में हम लगाते हैं सफ़ेद कपड़े में। तो भारत के करोड़ों लोगों ने अंग्रेज़ों का नील कपड़े में लगाना बंद कर दिया।
इसी तरह से अंग्रेज़ों के देश में से साठ सत्तर तरह की चीज़ें आती थी। उन सब चीज़ों का एक एक करके भारत के लोगों ने बहिष्कार कर दिया, खरीदना बंद कर दिया। और अंग्रेज़ों की ये चीज़ें जिन दुकानों पर बिकती थी, वहाँ पर लोग जाकर सत्याग्रह करते थे। जैसे अंग्रेज़ी वस्तु बेचने की दुकानें होती है ना, आज भी हमारे देश में बड़े बड़े शहरों में विदेशी माल बेचने की दुकान होती है ना, उसमें लिखा रहता है विदेशी माल। ऐसे ही अंग्रेज़ों के जमाने में होता था, अंग्रेज़ी माल की दुकानें होती थी। वहाँ पर ये लोकमान्य तिलक, लाला लाजपत राय, विपिन चंद्र पाल के जो कार्यकर्ता होते थे स्वदेशी आंदोलन के, वो जाके सत्याग्रह करते थे। और जो व्यक्ति दुकान में घुसता था कोई भी सामान खरीदने के लिए, उससे वो सामान छीन लेते थे और वहीं आग लगा देते थे उसको। कभी कभी झगड़ा हो जाता था, क्योंकि सामान खरीदने के लिए जो आदमी जा रहा है वो गुस्सा होता था कि हमने तो पैसा खर्च कर दिया और तुमने हमारा सामान छीन के जला दिया। तो स्वदेशी आंदोलन के कार्यकर्ता अपनी जेब से निकाल के उसका पैसा उसको दे देते थे, कहते थे तुम जाओ और इस पैसे से कोई स्वदेशी माल खरीद के इस्तेमाल करो, विदेशी माल मत खरीदो। कार्यकर्ताओं का उत्साह इतना ज़बरदस्त होता था कि अगर किसी ने विदेशी माल के खरीदे जाने के बाद उसका छीन लिया, जला दिया, गुस्सा किया, तो कार्यकर्ता अपनी जेब से निकाल के उसको पैसा दे देते थे कि देखो तुम्हारे सामान का पैसा हमने दे दिया। तो माल खरीद के जला देते। कहीं कहीं तो ऐसा होता था कि ज़बरदस्ती कुछ ऐसे लोग होते थे जो अंग्रेज़ी मानसिकता के जैसे आज होते हैं ना, अंग्रेज़ी मानसिकता के बहुत सारे लोग होते हैं, वो कहते हैं हमको तो विदेशी माल ही चाहिए, हमको तो विदेशी वस्तु ही चाहिए क्योंकि उसकी क्वालिटी अच्छी होती है। ऐसे उस जमाने में भी थे कि हमको तो विदेशी माल ही खरीदना है। तो ऐसे लोग जब दुकानों में घुसते थे ज़बरदस्ती कि हमको तो विदेशी माल खरीदना है, तो स्वदेशी आंदोलन के कार्यकर्ता सड़क पर उनके सामने लेट जाते थे ज़मीन पे। दुकान का दरवाज़ा होता है ना, उसमें ज़मीन पे लेट जाते थे और कहते थे हमारी छाती पे पैर रखो तब अंदर जाओ। तो डर के मारे बहुत सारे लोग पीछे हट जाते थे। और ऐसे भी स्वदेशी आंदोलन में कार्यकर्ता हुए हैं। एक बड़े महान कार्यकर्ता जिनका नाम बहुत कम लोग जानते हैं, स्वदेशी आंदोलन के थे, उनका नाम था बाबू गेनू। मराठी व्यक्ति थे, महाराष्ट्र के थे, मुंबई में रहते थे। उन्होंने एक टोली बना रखी थी और वो टोली क्या करती थी, पूरे मुंबई शहर में घूम घूम के वो टोली ये पता करती थी कि विदेशी माल की कौन कौन सी गाड़ियाँ कहां कहां आ रही हैं, कहां कहां गाड़ियाँ आ रही हैं। क्योंकि अंग्रेज़ों के जमाने में कुछ गाड़ियाँ चलने लगी थी, उनमें विदेशी माल भर भर के आता था बाहर से। तो बाबू गेनू और उनके सहयोगी कार्यकर्ता घूमते थे मुंबई में, रात को चौकीदारी करते हुए घूमते थे और पता करते थे कि कहां विदेशी माल की गाड़ी आई। और जहाँ उनको पता चला कि विदेशी माल की गाड़ी आई, बस वहीं गए और गाड़ी में आग लगाई, जला दिया उसको। ऐसा उनका काम था। एक बार तो क्या हुआ कि बाबू गेनू और अपने सहयोगी उनके कार्यकर्ताओं के साथ, मुंबई में आप जानते हैं ना, बंदरगाह है, जहाँ पे पानी के जहाज़ आते हैं तो विदेशों से माल उतरता है और विदेशों में माल भी जाता है। तो इंग्लैंड से विदेशी माल का लदा हुआ एक बड़ा पानी का जहाज़ आया, जिसमें हज़ारों टन माल लदा हुआ था। बाबू गेनू और उनके सहयोगियों को पता चल गया कि ये तो विदेशी माल आ रहा है, वो पहुँच गए बंदरगाह पे और पूरे बंदरगाह को घेर लिया उन्होंने और उन्होंने संकल्प ले लिया और कसम खा ली कि इस एक भी विदेशी माल को हम यहाँ उतरने नहीं देंगे और बंबई शहर में घुसने नहीं देंगे। तो क्या हुआ, आप जानते हैं, पानी के जहाज़ से माल उतारा जाता है, फिर ट्रकों में लादा जाता है, फिर वो गाड़ियों में लगता है, फिर उसके बाद वो गाड़ियाँ गांव-गांव चली जाती हैं माल बांटने के लिए। तो ऐसा ही हो गया। तो बाबू गेनू ने क्या किया कि एक गाड़ी ऐसी ही विदेशी माल की भरी हुई जाने की तैयारी में थी, बाबू गेनू उसके आगे लेट गए और अंग्रेज़ उसको चला रहा था। तो अंग्रेज़ ने कुछ नहीं देखा और बाबू गेनू के ऊपर गाड़ी चढ़ा दी। तो स्वदेशी आंदोलन ने ऐसे ऐसे संकल्पवान कार्यकर्ता पैदा किए कि उन्होंने अपनी जान की परवाह किए बिना विदेशी माल को शहर में जाने से रोकने के लिए गाड़ी के नीचे लेट गए और एक अंग्रेज़ ड्राइवर ने गाड़ी चढ़ा दी और बाबू गेनू का स्वर्गवास हो गया, शहादत उनकी हो गई। ऐसे संकल्पवान स्वदेशी कार्यकर्ता पैदा हुए थे और इनकी संख्या कितनी थी? एक करोड़ चौबीस लाख के आसपास। पूरे देश में ये कार्यकर्ता थे। आखिर ये सारे के सारे कार्यकर्ता विदेशी माल नहीं बिकने देंगे और विदेशी माल का उपयोग नहीं होने देंगे, ये संकल्प लेके क्यों काम कर रहे थे? कारण ऐसा था कि उस जमाने में ईस्ट इंडिया कंपनी का माल पूरे भारत में बिकता था और उस माल की बिक्री से हर साल ईस्ट इंडिया कंपनी को करोड़ों रुपए का फ़ायदा होता था। आज के हिसाब से अगर मैं बात करूँ तो एक साल में ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत देश में अपना माल बेचकर करीब करीब इक्कीस हज़ार करोड़ रुपए का फ़ायदा होता था। आज के हिसाब से बात करूँ। 1905 के आंकड़े बताते हैं, दस्तावेज़ बताते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी एक साल में 70 करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट कमाती थी इस देश में से। और उस जमाने का एक रुपया 2009 के 300 रुपए के बराबर है इस समय।
1905 में एक रुपए की जितनी कीमत होती थी, आज सन 2009 में उतनी ही कीमत 300 रुपए की है। इसका मतलब क्या है? रुपए का अवमूल्यन 1905 से आज तक 300 गुना हो चुका है। तो 300 का गुणा कर लो 70 करोड़ में। लगभग इक्कीस हज़ार करोड़ रुपए आज के मूल्य के हिसाब से ईस्ट इंडिया कंपनी भारत से कमाती थी। उनका सामान बेचकर यहाँ से पैसा कमाती थी। तो समस्या क्या होती थी? हर साल भारत का इक्कीस हज़ार करोड़ रुपए लंदन चला जाता था। और ये सिलसिला कब से चल रहा था? जब से ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में आई तब से। आपको मालूम है ईस्ट इंडिया कंपनी सन 1618 में भारत आ गई थी। अपने जयदीप भाई थोड़ी देर पहले आपसे कह रहे थे, एक राजा था इस देश में, उसका नाम था जहांगीर। जहांगीर के दरबार में ईस्ट इंडिया कंपनी का सबसे पहले एक एजेंट आया था, उसका नाम था टॉमस रो। उसको अंग्रेज़ लोग थॉमस रो भी कहते हैं। टॉमस रो भी कुछ लोग बोलते हैं, थॉमस रो भी बोलते हैं। तो टॉमस रो सबसे पहले आया 1618 में और उसने जहांगीर के सामने एक पत्र प्रस्तुत किया और कहा कि हमको भारत में व्यापार करने का लाइसेंस चाहिए, वो आप दे दो। तो ये जो पत्र था वो अंग्रेज़ी भाषा में था। तो अंग्रेज़ी भाषा में उन्होंने कहा हमको ट्रेडिंग लाइसेंस चाहिए, माने ट्रेड करने के लिए लाइसेंस चाहिए। जहांगीर को ज़्यादा अंग्रेज़ी आती नहीं थी। हमारे देश में ऐसे बहुत सारे राजा हुए जिनको अंग्रेज़ी नहीं आती थी, तो इसमें कोई शर्म की बात नहीं है, क्योंकि अंग्रेज़ी हमारी भाषा नहीं थी। जहांगीर को उर्दू आती थी, फारसी आती थी, हिंदी आती थी, अंग्रेज़ी नहीं आती थी। पत्र अंग्रेज़ी में प्रस्तुत किया गया। तो जहांगीर ने अपने एक दरबारी से वो पत्र पढ़वाया कि पढ़ो इसमें क्या लिखा हुआ है। तो उस दरबारी ने आधा सच आधा झूठ बताया, क्योंकि वो दरबारी अंग्रेज़ों से मिला हुआ था। टॉमस रो ने उसको पहले ही रिश्वत देकर अपने पक्ष में कर लिया था कि इस पत्र का अगर भाषांतर पूछेगा जहांगीर तो क्या बताना है। तो क्या बताया उसने? उसने कहा कि ये पत्र है ईस्ट इंडिया नाम की इंग्लैंड की कंपनी का है, ये आपसे व्यापार करने का लाइसेंस मांग रहे हैं। तो जहांगीर ने पूछा व्यापार क्या करोगे भाई, कुछ खरीदोगे कुछ बेचोगे तभी तो व्यापार होता है ना। लेकिन इंग्लैंड में व्यापार का मतलब कुछ और होता था उस जमाने में। अंग्रेज़ों की जो डिक्शनरी है ना, मूल डिक्शनरी, उसको कहते हैं वेबस्टर डिक्शनरी। वेबस्टर डिक्शनरी अगर आपको मिल जाए सत्रहवीं शताब्दी की तो आप ज़रूर उसमें ढूंढ सकते हैं। उसमें व्यापार का मतलब क्या होता है। अंग्रेज़ी का शब्द है T R A D E, trade. हम ट्रेड का मतलब निकालते हैं व्यापार। इंग्लैंड में ट्रेड का अर्थ होता था लूट मार।
और सारा झमेला यहीं से शुरू हो गया। उसमें लिखा गया कि ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में ट्रेड करेगी। तो जहांगीर के दरबारी ने समझाया कि ये व्यापार करेंगे। व्यापार करेंगे तो क्या करेंगे? कुछ खरीदेंगे, कुछ बेचेंगे। तो जहांगीर को लगा इसमें आपत्ति क्या है? हमारे यहाँ से कुछ खरीद के ले जाएँगे और हमको कुछ बेचेंगे, इसमें आपत्ति क्या है? जहांगीर को उस दरबारी ने यह नहीं बताया कि ट्रेड का असली मतलब होता है लूट मार, लूट लेना किसी को। इंग्लैंड में सत्रहवीं शताब्दी में, सोलहवीं शताब्दी में ट्रेड शब्द का अर्थ इस्तेमाल होता था लूट मार के लिए। तो जब पत्र प्रस्तुत हुआ जहांगीर के सामने <clears throat> तो जहांगीर ने कहा, ठीक है, व्यापार ही तो करेंगे। दरबारी ने कहा, कुछ खरीदेंगे, कुछ बेचेंगे। वास्तव में उनकी मंशा क्या थी? लूट मार का लाइसेंस लेने के लिए। तो जहांगीर ने हाँ कर दिया। जहांगीर अगर ये कर लेता कि वो पत्र किसी दूसरे को पढ़वा लेता तो खुलासा हो जाता। उसने सोच लिया कि ये अपना ही आदमी है, सही बताएगा। उसने तुरंत सही कर दिए, दस्तखत कर दिए, ईस्ट इंडिया कंपनी को लूट मार करने का लाइसेंस मिल गया। और ज़िंदगी भर ईस्ट इंडिया कंपनी जब तक भारत में रही, वो उसी लाइसेंस को दिखाते थे कि देखो, आपके राजा ने हमको लूट मार करने का लाइसेंस दिया है। आपके राजा ने, भारत के राजा ने हमको लाइसेंस दिया है। फिर ईस्ट इंडिया कंपनी को पूछा गया कि भाई आप कहाँ से व्यापार शुरू करेंगे या लूटमार शुरू करेंगे? तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने कहा सूरत शहर से करेंगे। सूरत ही क्यों? भारत में तो ऐसे 600 से ज़्यादा शहर थे। आगरा था, अलीगढ़ था, बरेली था, दिल्ली था, शाहजहांपुर था, सहारनपुर था, रुड़की था, हरिद्वार था, ऐसे 600 से ज़्यादा शहर थे। सूरत ही क्यों? कारण यह था कि उस जमाने में सूरत भारत का सबसे बड़ा पैसे वाला शहर था। आज मैं आपसे यह पूछूँ कि भारत में सबसे ज़्यादा पैसे वाला शहर कौन सा? तो क्या कहेंगे आप? मुंबई कहेंगे ना? मुंबई को भारत की आर्थिक राजधानी कहा जाता है, फाइनेंशियल कैपिटल भारत में मुंबई है। सबसे ज़्यादा पैसे वाला शहर मुंबई है, सबसे ज़्यादा टैक्स देने वाला शहर मुंबई है, सबसे ज़्यादा खर्चा करने वाला शहर मुंबई है, सबसे ज़्यादा टैक्स जहाँ इकट्ठा होता है वो मुंबई है। 1618 में मुंबई जैसा शहर होता था सूरत। सूरत में सबसे ज़्यादा पैसा था उस जमाने बहुत पैसा था। सूरत में रहने वाले लोगों के पास कितना पैसा था उसके बारे में एक आपको कहानी सुनाता हूँ। एक अंग्रेज़ अधिकारी इस देश में आया उसका नाम था बर्नियर। वो सूरत में घूमा और सत्रह साल रहा। तो उसने वर्णन लिखा सूरत के बारे में। तो वो कहता है कि मैं सूरत के किसी भी घर में गया तो हर एक घर में मैंने सोने के सिक्कों का ऐसा ढेर देखा जैसे गेहूँ और चने का ढेर लगा रहता है। हर एक घर में सोने के सिक्कों का ऐसा ढेर देखा जैसे घरों में गेहूँ और चने का ढेर होता है। और बर्नियर अपनी डायरी में लिखता है कि सूरत के लोग इतने मालदार हैं, इतने पैसे वाले हैं कि किसी को पता ही नहीं है कि उसके पास कितनी संपत्ति है। वो अपनी डायरी में लिखता है कि मैंने बहुत लोगों के घरों में पूछा कि आपके पास कितने सोने के सिक्के हैं तो हरेक ने मुझे जवाब दिया, मालूम नहीं कितने सोने के सिक्के हैं, क्योंकि गिने नहीं है। और फिर वो बर्नियर कहता है, यहाँ के लोग तो बोलते हैं कि ये सोने के सिक्कों को तराजू में तौल के रखते हैं, दस किलो, बीस किलो, पचास किलो, सौ किलो, गिनने की फुर्सत नहीं है किसी के पास, इतने सोने के सिक्के घर घर में है। फिर वो अपनी डायरी में लिखता है कि अगर सूरत शहर को ही लूटना पड़े तो इसी एक शहर को लूटने में कम से कम हज़ार साल लग जाएँगे, इतनी संपत्ति इस शहर में है। सूरत बहुत पैसे वाला शहर था। आप पूछेंगे, भाई सूरत में पैसा कहाँ से आया? इतने सोने के सिक्के कहाँ से आए? सोने का सिक्का इस देश में सोना पैदा नहीं होता, आपको मालूम है? इस देश में सोने का उत्पादन ज़्यादा नहीं होता। सोने की एक ही खदान है इस देश में, वो भी कर्नाटक में है, कोलार में, एक ही खदान है। बाकी तो दूसरी है ही नहीं पूरे देश में। तो जिस देश में सोने की एक ही खदान हो, वहाँ लोगों के घर घर में सोने का ढेर लगा हो, ये कहाँ से आया? सूरत उस समय का सबसे बड़ा व्यापारिक केंद्र था। जैसे आज मुंबई है ना व्यापार का केंद्र, वैसे सूरत था। भारत का सारा माल विदेशों में बिकने के लिए सूरत से ही जाता था, क्योंकि सूरत में बहुत बड़ा बंदरगाह हुआ करता था। तो भर भर के पानी के जहाज़ भारत का माल सूरत से बाहर जाता था विदेशों में। और हमारा माल दुनिया के जिस देश में भी जाता था बिकने के लिए, वहाँ हम अपना माल बेचते थे और बदले में सोना आता था हमारे देश में। कारण क्या था? सोलहवीं शताब्दी और सत्रहवीं शताब्दी में व्यापार में जो माध्यम था ना एक्सचेंज का, वो सोना था। जैसे आज व्यापार में माध्यम है रुपया। आप कोई चीज़ खरीदते हैं रुपए से, कोई चीज़ बेचते हैं रुपए में। सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी में कोई चीज़ खरीदी जाती थी सोने में और कोई चीज़ बेची जाती थी सोने में। तो भारत से तरह तरह की चीज़ें बिकने के लिए जाती थी, उसमें सबसे ज़्यादा बिकने के लिए जाता था कपड़ा भारत का, क्योंकि भारत में कपड़ा सबसे अच्छी क्वालिटी का बनता था सत्रहवीं शताब्दी में।
आपको मालूम है भारत के कपड़े की कहानी? यहाँ पे ढाका की मलमल बनती थी। मलमल नाम सुना है? मलमल एक खास तरह का कपड़ा होता है। ढाका एक शहर था इस देश में, जो बांग्लादेश का अभी हिस्सा हो गया। पहले वो भारत में था। तो ढाका की मलमल बनती थी और पंद्रह मीटर लंबा मलमल के कपड़े का थान तह करते जाओ करते जाओ करते जाओ तो माचिस की एक डिब्बी में आ जाता था। इतनी बारीक बुनाई होती थी मलमल की। ढाका में मलमल बनती थी, सूरत में मलमल बनती थी, मालवा में मलमल बनती थी। आप में से कुछ कार्यकर्ता आए हैं मध्य प्रदेश से? मध्य प्रदेश में एक इलाका जिसको मालवा कहते हैं, इंदौर है, उज्जैन है, रतलाम है तो मालवा में ज़बरदस्त किस्म का कपड़ा बनता था। भारत में ऐसे साढ़े तीन सौ से ज़्यादा बड़े शहर थे जहाँ कपड़ा बनाने के बड़े बड़े केंद्र चलते थे। बहुत अच्छी क्वालिटी का कपड़ा बनता था। दुनिया में कोई इतना अच्छा कपड़ा बना नहीं पाता था जो भारत में बनता था। आप पूछेंगे, भारत के कपड़े में ऐसी क्या खासियत थी? कपड़े में खासियत ये थी कि भारत में कपास बहुत अच्छी क्वालिटी का होता था। कपड़ा बनता है कपास से। कपास हिंदुस्तान में सभी राज्यों में होता है। उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम, एक भी राज्य ऐसा नहीं भारत में जहाँ कपास नहीं होता। तो अच्छी क्वालिटी का कपास पैदा होगा तो अच्छा कपड़ा बनेगा। तो बहुत अच्छा कपड़ा भारत में बनता था और वो कपड़ा दुनिया के सब देशों में बिकने के लिए जाता था। उसको बेचने के लिए पानी के जहाज़ लगते थे, उस समय हवाई जहाज़ नहीं चलते थे तो सारे पानी के जहाज़ सूरत से कपड़ा भरकर विदेशों में जाया करते थे और उधर से सोना लेके आया करते थे। आपको इतिहास की ये जानकारी दूँ तो आपको गर्व होगा, भारत का कपड़ा जब पेरिस में बिकता था, लंदन में बिकता था, न्यूयॉर्क में बिकता था, वॉशिंगटन में बिकता था, अमेरिका के, कनाडा के आसपास के, यूरोप के देशों में बिकता था तो तराजू में रखा जाता था भारत का कपड़ा। तो जितने वज़न का भारत का कपड़ा होता था, उतने ही वज़न का सोना हमें मिलता था। अगर मान लीजिए हमने एक कपड़े का थान बेचा और वो एक किलो का है तो एक किलो सोना हमें मिलता था। हमारे कपड़े की इतनी ज़बरदस्त क्वालिटी थी। सारी दुनिया के लोग हमारा कपड़ा पहनते थे। आपको सुन के ताज्जुब होगा, रोमन साम्राज्य में तीन हज़ार साल जितने राजा हुए, जितनी रानियाँ हुई, सब भारत का कपड़ा पहनकर ही ज़िंदा रहते थे, तीन हज़ार साल रोमन साम्राज्य में। और जब रोमन साम्राज्य का पतन हो गया, यूरोप और अमेरिका और ये कनाडा जैसे देश उभर आए तो फिर इनके यहाँ भारत का कपड़ा बिकने लगा। तो हमारा कपड़ा बहुत ज़बरदस्त बिकता था, उसके बदले में हमको सोना मिलता था। कपड़े जैसी ही एक दूसरी चीज़ अपनी बहुत बिकती थी दुनिया के देशों में, और वो थी भारत का लोहा, स्टील।
हमारे भारत में कच्चे लोहे की बड़ी खदानें हैं। आप जानते हैं कच्चा लोहा इस देश में बहुत होता है। उड़ीसा में भरपूर मात्रा में है, झारखंड में भरपूर मात्रा में है, कर्नाटक में भरपूर मात्रा में है, महाराष्ट्र में भरपूर मात्रा में है। भारत के बारह राज्यों में कच्चा लोहा बहुत अधिक मात्रा में मिलता है। तो लोहे की खदानें बहुत हैं, हज़ारों साल से कच्चा लोहा निकल रहा है और जिस देश में कच्चा लोहा निकलेगा वहीं पर स्टील बन सकता है। स्टील बनाने के लिए कच्चा लोहा चाहिए। तो भारत में कच्चा लोहा होता था, हम उसका स्टील बनाते थे और सत्रहवीं शताब्दी में बीस हज़ार से ज़्यादा फैक्ट्रियाँ थी जो स्टील बनाती थी इस देश में। और इस क्वालिटी का स्टील बनाते थे इस देश में जिसमें कभी जंग नहीं लगता था। आज 21वीं शताब्दी में सारी हाईफाई टेक्नोलॉजी के बाद जो स्टील बनता है उसमें जंग लग जाता है, आपको मालूम है? भारत के स्टील में जंग नहीं लगता था। और अगर आप उसका प्रमाण देखना चाहें तो दिल्ली के पास मेहरौली नाम का एक छोटा सा गाँव है, वहाँ एक लौह स्तंभ खड़ा हुआ है, उसको जाके देख लीजिए, उसमें जंग का एक निशान नहीं है और सैकड़ों साल से वो पानी में, बारिश में, धूल में, आंधी में, धक्कड़ में खड़ा हुआ है, एक रंच मात्र उस पर कहीं जंग नहीं आया। इस क्वालिटी का स्टील इस देश में तीन हज़ार साल से बनता था और वो स्टील हम दूसरों को बेचते थे। और आपको सुन के हैरानी होगी, स्टील बेचकर भी हम सोना ही कमाते थे, लोहा बेचकर हम सोना कमाते थे। लोहा बेचा और सोना लाया हमने, कपड़ा बेचा और सोना लाया। इसी तरह से भारत की एक चीज़ बिकने के लिए जाती थी दुनिया के बाज़ार में, वो थी ईंट। ईंट समझते हैं, घर बनाने वाली। सबसे बेहतरीन क्वालिटी की ईंट भारत में ही बनती है, पतली सी एकदम, जिसकी उम्र एक हज़ार साल तक है। आपने पुराने किले देखे हैं? शिवाजी महाराज के किले महाराष्ट्र में जाके देखिए, राणा प्रताप का किला आप देखिए, राजस्थान में जाके देखिए, चित्तौड़गढ़ में जितने पुराने किले हैं उसमें पतली पतली ईंट लगी हुई है ना, हज़ारों साल उसकी उम्र होती है। मोटी ईंट जल्दी टूटती है, पतली ईंट टूटती नहीं है जल्दी। तो वो पतली ईंट हम बनाते थे, दुनिया के बहुत सारे देश हमसे ईंट खरीद के ले जाते थे। ईंट को ईंट से जोड़ने के लिए हमारे यहाँ चूना बनता था, चूना, और वो चूना दुनिया के देशों में हम बेचते थे। तो हमारी ईंट बेचते थे तो भी हमको सोना चांदी ही मिलता था, चूना बेचते थे तो भी सोना चांदी ही मिलता था, कपड़ा बेचते थे तो भी सोना चांदी मिलता था, लोहा बेचते थे तो भी सोना चांदी मिलता था। भारत से मसाले जाते थे बिकने के लिए, वो तो आप सभी ने पढ़ा होगा। छत्तीस तरह के मसाले जाते थे, काली मिर्च जाती थी, अजवाइन बिकने के लिए जाती थी, इलायची बिकती थी, बड़ी इलायची बिकती थी, छोटी इलायची बिकती थी, तेजपात बिकता था। हमारे देश के छत्तीस तरह के मसाले दुनिया भर में बिकते थे और उसके बदले में भी हमको सोना चांदी हीरे जवाहराती मिलते थे।
और तीन हज़ार साल भारत ये सारी चीज़ें दुनिया के देशों को बेचता था और जिस शहर से ये चीज़ें बिकने के लिए जाती थी, उस शहर का नाम था सूरत। तो सबसे ज़्यादा पैसा कहाँ आता था? सूरत में। इसलिए सूरत के एक एक घर के व्यापारी के पास ढेरों ढेरों, सैकड़ों सैकड़ों कुंटल सोना होता था। ये अंग्रेज़ों ने दस्तावेजों में लिखा है, जो मैं आपको सुना रहा तो सूरत इतना पैसे वाला शहर था, इसलिए ईस्ट इंडिया कंपनी ने जहांगीर से कहा कि हमको सूरत में व्यापार करने का लाइसेंस चाहिए। अब आप ध्यान देना, जहाँ भी मैं बोलूँगा व्यापार, वहाँ आप सोच लेना लूट मार, क्योंकि उनके लिए ट्रेड का मतलब था लूट मार, हमारे लिए ट्रेड का मतलब था व्यापार। तो उन्होंने लूट मार का लाइसेंस ले लिया। जहांगीर भोला भोला सीधा साधा उसने लाइसेंस दे दिया। सूरत में जाके ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना धंधा शुरू किया और क्या धंधा शुरू किया? लूट मार करने का। और वो लूट मार कैसे करते थे? जिस व्यापारी के घर में उनको पता चल जाए अच्छा खासा सोना है, बस उसी के घर में धावा बोलना, जैसे डकैती डालते हैं लोग, वैसे ईस्ट इंडिया कंपनी के लोग डकैती डाला करते थे। सैनिकों की फौज खड़ी की एक एक घर में घुस गए, मारपीट किया छीन छान के सोना ले आए। और वो सोना फिर यहाँ से जहाजों पर लाद लाद कर इंग्लैंड भेजा करते थे। ईस्ट इंडिया कंपनी का एक अधिकारी था, उसका नाम था रॉबर्ट क्लाइव। वो 1750 में भारत आया था और सत्रह में उसने एक युद्ध लड़ा था प्लासी का। रॉबर्ट क्लाइव ने अपनी जीवनी में लिखा है कि मैंने भारत के कलकत्ता नाम के शहर से जब लूट मार की तो इतना सोना चांदी इकट्ठा हुआ था, उसको लंदन लाने में 900 पानी के जहाज़ लगे। 900 पानी के जहाज़, एक दो नहीं 900 900 शिप्स। और जहाज़ बोल रहा हूँ मैं, नाव नहीं बोल रहा हूँ, जहाज़। नाव और जहाज़ में अंतर होता है। एक जहाज़ उस जमाने में जो होता था, उसमें 60 से 70 मीट्रिक टन माल आता था और एक मीट्रिक टन में हज़ार किलोग्राम होते। तो 900 पानी के जहाज़ भर के सोना चांदी लूटा था रॉबर्ट क्लाइव ने। तो रॉबर्ट क्लाइव जैसे अंग्रेज़ अधिकारी जब आते थे तो वो ढूंढते थे कि भारत के किस शहर में ज़्यादा सोना है, वहीं पे जाके पोस्टिंग करवाते थे और वहीं से लूटमार का धंधा शुरू करते थे। तो ईस्ट इंडिया कंपनी का सबसे मुख्य काम था लूट मार घरों में घिसकर लूट लेना, दुकानों में जाकर लूट लेना, किसी के महल में जाकर लूट लेना छोटे छोटे राजाओं को लूट लेना, ये सब वो किया करते थे। लूट लूट कर यहाँ से पैसे इकट्ठे किया करते थे। और वो क्या क्या लूटते थे? हमारे देश का जो सोना चांदी था वो तो लूटते ही थे। इसके अलावा कपड़ा बनाने वाले जो कारीगर होते थे ना, उनका कपड़ा लूट लेते थे।
और कारीगर उनसे झगड़ा करें तो मारते थे उनको, गोली मारते थे, उनकी गर्दन काटते थे, हाथ काट देते थे, हाथ अंगूठे काट देते थे। तो कारीगरों से कपड़ा लूट लिया, व्यापारियों के घर में से सोने चांदी के सिक्के लूट लिए, फिर किसी के पास से कुछ लूट लिया, किसी के, और जो कुछ लूटते थे वो फोकट में मिला ना उनको तो उसको ले जाके वो बेचते थे लंदन में, पेरिस में, दूसरे शहरों के बड़े बड़े बाजारों में, और उससे जो मुनाफा होता था वो ईस्ट इंडिया कंपनी का प्रॉफिट माना जाता था। आपको सुन के ताज्जुब होगा, जब ईस्ट इंडिया कंपनी भारत आई थी तो उनके खजाने में पैसे नहीं थे। ईस्ट इंडिया कंपनी इंग्लैंड में दिवालिया कंपनी थी। दिवालिया आप समझते हैं, जिनके पास कुछ नहीं होता, ठन गोपाल, एक धेला नहीं खजाने में। ईस्ट इंडिया कंपनी बनाई थी कुछ ऐसे लुटेरों ने जो समुद्र के पानी के जहाजों को लूटने का काम करते थे। ईस्ट इंडिया कंपनी उन्होंने बनाई थी। इंग्लैंड के कुछ लुटेरे थे जिनको कहा जाता था बोर्ड ऑफ़ डायरेक्टर्स। तो ईस्ट इंडिया कंपनी का जो बोर्ड ऑफ़ डायरेक्टर्स था वो बड़े बड़े डॉन माफिया किस्म के लोग थे उस जमाने के। उन्होंने बनाई थी वो कंपनी। पैसे पास में थे नहीं, उसको ले आए वो भारत में और सीधे लूटमार करना शुरू कर दिया तो पैसे आ गए। उस पैसे से फिर सारा खेल खेलना उन्होंने शुरू किया। पहले पैसे लूटे, फिर उस पैसे से उन्होंने सैनिक रखना शुरू किया। फिर सेना बढ़ गई तो और ज़्यादा लूटमार करना शुरू किया। जहाँ जहाँ उनकी लूटमार होती थी, स्थानीय राजाओं के साथ उनका संघर्ष होता था, युद्ध होता था। कभी ईस्ट इंडिया कंपनी जीत जाती थी, कभी कोई राजा जीत जाता था। जो राजा जीत जाता था, वहाँ ईस्ट इंडिया कंपनी लूटमार नहीं कर पाती थी और जहाँ का राजा हार गया, बस पूरी जगह को वो लूटते थे। एक उदाहरण से बताता हूँ। पंजाब हमारा एक बड़ा राज्य था उस जमाने में, सत्रहवीं शताब्दी। पंजाब के एक राजा हुआ करते थे, महाराजा रणजीत सिंह। नाम सुना आपने? ईस्ट इंडिया कंपनी ने महाराजा रणजीत सिंह के राज्य में दस बार लूटमार करने का प्रयास किया। हर बार महाराजा रणजीत सिंह की सेनाओं ने ईस्ट इंडिया कंपनी के सैनिकों को मौत के घाट उतार दिया। हर बार। जब जब ईस्ट इंडिया कंपनी पंजाब की तरफ़ गई, महाराजा रणजीत सिंह के सैनिक इतने शूरवीर और ताकतवर थे, एक भी अंग्रेज़ ज़िंदा नहीं बचा। जब भी वो गए लूट मार कर, कभी जलंधर में, कभी कपूरथला में, कभी अमृतसर में, कभी लाहौर में, उस समय लाहौर जो था ना वो पंजाब का ही हिस्सा था, ये तो बंटवारे में पाकिस्तान चला गया। तो भारत के पंजाब राज्य में जब भी ईस्ट इंडिया कंपनी ने कदम रखा, महाराजा रणजीत सिंह ने पूरी ताकत से उनका मुकाबला किया और हर बार अंग्रेज़ों को हरा के वहाँ से वापस भेजा। तो पंजाब को नहीं लूट पाते थे वो जल्दी।
ऐसे ही हमारे मध्य भारत में, मध्य प्रदेश में झांसी है ना, झांसी झांसी में महारानी लक्ष्मीबाई हुआ करती थी। उसके राज्य में जब भी अंग्रेज़ों ने कदम रखा लूट पार करने के लिए, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई ने ज़बरदस्त संघर्ष किया उनके साथ और जल्दी अंग्रेज़ कामयाब नहीं हो पाए। आपको मालूम है, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई के राज्य में जब जब अंग्रेज़ लूटने के लिए गए, हर बार अंग्रेज़ पराजित होकर लौटे। एक बार झांसी की रानी के विश्वास पात्रों के गद्दारी से झांसी की रानी गिरफ़्तार हुई और मारी गई, उसके पहले कभी लूट नहीं पाई अंग्रेज़ झांसी को। ऐसे ही दक्षिण भारत में एक ज़बरदस्त रानी हुआ करती थी, कित्तूर चन्नम्मा। बेलगाम है, कर्नाटक वाले यहाँ कुछ आए हैं, कर्नाटक में बेलगाम है। बेलगाम के पास एक छोटा सा गाँव है कित्तूर, वहाँ उसका जन्म हुआ, इसलिए नाम पड़ गया कित्तूर चन्नम्मा। दक्षिण भारत में गाँव का नाम अपने नाम के साथ लिखने की परंपरा है। दक्षिण के जो नाम होते हैं ना, आपने सुना है एच डी देवेगौड़ा, तो एच माने हरदन हल्ली, हरदन हल्ली उसके गाँव का नाम है देवेगौड़ा का। गाँव का नाम पहले लिखते हैं, अपना नाम बाद। तो कित्तूर चन्नम्मा, कित्तूर गाँव का नाम। कित्तूर चन्नम्मा के राज्य में जब जब अंग्रेज़ गए लूटने के लिए, कभी कामयाब नहीं हो पाए, हर बार अंग्रेज़ों को हराया उसने। ऐसे ही दक्षिण भारत में एक बड़ा प्रतापी राजा था हैदर अली। हैदर अली के राज्य में जब जब अंग्रेज़ गए लूट मार करने के लिए, कभी कामयाब नहीं हुए, हर बार हैदर अली ने हरा के भेजा उनको। तो भारत में कई शूरवीर राजा थे जो अंग्रेज़ों से टक्कर लेते थे, संघर्ष करते थे और उनको हराते थे, लेकिन कुछ कमज़ोर राजा भी थे जहाँ अंग्रेज़ कामयाब हो जाते थे। एक राज्य था हमारे यहाँ जयपुर, वहाँ का राजा बहुत ही कमज़ोर था, बहुत कमज़ोर था। इतना कमज़ोर था कि अंग्रेज़ एक चिट्ठी लिख के भेजें जयपुर के राजा को कि एक करोड़ स्वर्ण मुद्राएँ दे दो, तो वो राजा चुपचाप अंग्रेज़ों के घर दे के आता था। कभी उसने ये नहीं कहा कि नहीं दूँगा। वो कहता था कि अगर मैं ऐसा बोलूँगा नहीं दूँगा तो अंग्रेज़ चढ़ाई कर देंगे, मेरा पूरा महल लूट के ले जाएँगे और उसमें तो बहुत चला जाएगा, तो अपने घर से ही ले जाके एक करोड़ दे के आता था। अब अंग्रेज़ एक बार एक करोड़ मांगते थे तो अगली बार कहते थे दस करोड़ दे दो, तो फिर वो राजा जाता था, दस करोड़ दे के आता था। तो ऐसे कमज़ोर राजा भी थे इस देश में, जयपुर के, मैंने तो नाम लेके कह दिया, ऐसे कई कमज़ोर राजा थे, वो चुपचाप दे के आते थे। तो ईस्ट इंडिया कंपनी का जो धंधा चला इस देश में, वो इस तरह से चला, लूट मार करके इस देश में से पैसा उन्होंने बनाना शुरू किया। जिस कंपनी के पास एक धेला नहीं था उनके खजाने में, वो जब भारत आ गए और 10-15 साल उनका ये धंधा चल पड़ा लूट मार का, करोड़ों स्टर्लिंग पाउंड उनके खजाने में जमा हो गए।
फिर जब बहुत पैसा उनको मिल गया तो खून लग गया मुँह में। वो कहते हैं ना, शेर के मुँह खून लग गया तो ईस्ट इंडिया कंपनी को खून लग गया और उनको लगा कि भारत में तो बहुत पैसा है, बहुत संपत्ति है, लूट मार तो करनी ही पड़ेगी और पैसा यहाँ से लेके लंदन जाना ही पड़ेगा। तो उन्होंने एक फैसला किया। फैसला क्या किया कि इस देश में अब खाली लूटमार नहीं कर, नहीं करेंगे, इस देश में हम अपनी सरकार भी चलाएँगे। एक तो है व्यापारी आया, एक तो डकैत आया, लूटमार करके ले गया, लेकिन एक डकैत आया जिसने आपके घर पे ही कब्जा कर लिया। सोचो आप, कोई डकैत आपके घर में घुस गया, जो भी था थोड़ा बहुत संपत्ति है लूट के ले गया, ये एक घटना है। लेकिन कोई डकैत आपके घर में घुस गया और आपको मार के घर के बाहर निकाल दिया और घर पे कब्जा करके वो मालिक बन के बैठ गया, ऐसा ही हमारे देश में हुआ। हमारे देश में पता है क्या हुआ? जिस जहांगीर ने ईस्ट इंडिया कंपनी को लाइसेंस दिया था लूटमार करने का, उसी जहांगीर को ईस्ट इंडिया कंपनी ने कुर्सी से उतरवा दिया। उसी जहांगीर। ऐसा हुआ। जो जो राजा के यहाँ ईस्ट इंडिया कंपनी वाले पहुँचे लूटमार करने, हर राजा को उन्होंने कोई ना कोई षड्यंत्र करके कुर्सी से उतरवा दिया और वहाँ अंग्रेज़ों की सत्ता स्थापित होती चली गई। ऐसे करके धीरे धीरे भारत का आधे से ज़्यादा राज्य उन्होंने कब्जे में ले लिया। 1618 में वो एक शहर में आए थे सूरत में और 1718 तक आते आते 100 साल में हिंदुस्तान के आधे से ज़्यादा राज्य पर उनका कब्जा हो गया। और पहले कब्जा हुआ कमज़ोर राज्यों पर। मैंने आपको बताया ना, जयपुर का ऐसे राजा, ऐसे भारत में 200 से ज़्यादा कमज़ोर राजा थे और उनकी कमजोरियाँ क्या थी? सब शराब में डूबे हुए, नशों में डूबे हुए गंदे गंदे काम करने में डूबे हुए, वैश्यावृत्ति में डूबे हुए, रखेलों में डूबे हुए, हरम में डूबे हुए। एक शब्द होता है ना, हरामी, ये कहाँ से आया? उर्दू का शब्द है, फारसी से आया हरम। हरम का मतलब होता है एक ऐसा महल जहाँ बहुत सारी स्त्रियाँ रहती हों और राजा उन स्त्रियों के साथ विलास करता हो, उसको हरम कहते हैं। अब उस हरम में से जहाँ बहुत सारी स्त्रियाँ राजाओं के साथ रहती थी तो उनमें कुछ बच्चे पैदा हो जाते थे, उनको हरामी कहा जाता था। ये हंसने की बात नहीं है, सच्चाई बता हरामी शब्द है ना, वो हरम में से आया। तो ऐसे बहुत राजा थे जिन्होंने हरम रखे हुए थे। पचास पचास महिलाएँ सौ सौ महिलाएँ, डेढ़ डेढ़ सौ महिलाएँ, चरित्रहीन राजा एकदम से, निकृष्ट किस्म के राजा एकदम से, जिनको अपने शरीर सुख के अलावा कुछ दिखाई ही नहीं देता था, ऐसे राजा बहुत कमज़ोर होते थे। आप जानते हैं जो विलासी होता है और वासना में डूबा हुआ होता है, वो सब चीज़ों में डूबा हुआ होता है।
तो ऐसे राजाओं से ईस्ट इंडिया कंपनी पहले लड़ाई करती थी और उस लड़ाई में एक बार में ही राजा हार जाते थे और राज्य ईस्ट इंडिया कंपनी का हो जाता था। ऐसे करके पूरे भारत में उन्होंने कब्जा जमाया और धीरे धीरे वो कब्जा डेढ़ सौ साल में सारे भारत पे हो गया। 1618 से 1750 तक आते आते जगह जगह लूटमार करते करते पूरे भारत पे कब्जा हो गया। भारत का एक बड़ा राज्य था उस जमाने में बंगाल। बंगाल जो राज्य था ना, वो कितना बड़ा था, आपको बताता हूँ। आज का पूरा बिहार, आज का पूरा झारखंड, आज का पूरा पश्चिम बंगाल, आज का पूरा बांग्लादेश, आज का पूरा आसाम और आसाम के ऊपर के सारे प्रदेश, ये मिला के था पूरा बंगाल, इतना बड़ा राज्य था। वहाँ का राजा था सिराजुद्दौला, बड़ा प्रतापी था, बहुत शूरवीर था, चरित्रवान था, चरित्र का बहुत ऊँचा था, मेहनत करने में बहुत परिपक्व था, शूरवीरता में बहुत ऊँचा था, न्यायप्रिय था, प्रजावत्सल था, सारे सद्गुण उसमें थे। तो ईस्ट इंडिया कंपनी कभी घुस नहीं पाई बंगाल में, क्योंकि राजा मज़बूत था। जब जब ईस्ट इंडिया कंपनी घुसी बंगाल में, मार के भगा दिया उसने सिराजुद्दौला। फिर क्या हुआ? सिराजुद्दौला का जो सेनापति था, वो गद्दार निकल गया। सिराजुद्दौला तो देशभक्त था, प्रतापी था, शूरवीर था, वो तो ईस्ट इंडिया कंपनी को घुसने नहीं देता था। उसका जो सेनापति था मीर जाफ़र, वो गद्दार निकल गया। आपने कहानी पढ़ी होगी। Mir Jafar East India Company से मिल गया और मीर जाफ़र ने ईस्ट इंडिया कंपनी को जाके अंदर की सब बातें बता दी और उन अंदर की बातों की जानकारी लेके ईस्ट इंडिया कंपनी ने हमला किया सिराजुद्दौला के राज्य पर। अब हमला हुआ तो सिराजुद्दौला की फौज युद्ध के लिए तैयार हुई। सिराजुद्दौला के पास अट्ठारह हज़ार सैनिक थे, ईस्ट इंडिया कंपनी के पास साढ़े तीन सौ सैनिक थे। अब आपसे कोई ये पूछे कि अट्ठारह हज़ार सैनिक एक तरफ़, साढ़े तीन सौ सैनिक एक तरफ़, कौन जीतेगा? अट्ठारह हज़ार सैनिक जीतेंगे, लेकिन युद्ध जीता साढ़े तीन सौ सैनिक वाली ईस्ट इंडिया कंपनी ने। कैसे जीता? ये साढ़े तीन सौ सैनिकों को लेके अंग्रेज़ अधिकारी था रॉबर्ट क्लाइव, वो सिराजुद्दौला से युद्ध करने के लिए प्लासी के मैदान में पहुँचा। प्लासी एक छोटी सी जगह है, कलकत्ता के नज़दीक है। अगर बंगाल के कुछ कार्यकर्ता होंगे तो वहाँ जाके देख सकते हैं। उस प्लासी में युद्ध की तैयारी हुई, 24 जून अठारह सौ सत्तावन की डेट तय हो गई। सॉरी, सत्रह सौ सत्तावन, चौबीस जून सत्रह सौ सत्तावन, तेईस जून और 24 जून, दो डेट तय हुई। युद्ध के लिए साढ़े तीन सौ सैनिक इनके, अठारह हज़ार सैनिक उनके। तो रॉबर्ट क्लाइव जानता था कि युद्ध तो मैं हार जाऊँगा, बीस मिनट में ये सब मारामारी हो जाएगी। तीन सौ सैनिकों को मारना कितनी देर का काम।
तो उसने कहा, युद्ध तो नहीं कर सकता। तो उसने मीर जाफ़र को फोड़ा, जो सेनापति था सिराजुद्दौला का, और उसको कहा कि देखो, एक करोड़ स्वर्ण मुद्राएँ तुमको मैं दूँगा और तुम मेरी मदद करो, हम सिराजुद्दौला को मार डालेंगे और तुमको फिर राजा बना देंगे बंगाल का। तो मीर जाफ़र बंगाल का राजा बनने के लालच में फंस गया और पैसे के लालच में फंस गया। पैसे का लालच और कुर्सी का लालच, उसने मीर जाफ़र को तोड़वा दिया। तो मीर जाफ़र ने क्या किया? अपने जो अट्ठारह हज़ार सैनिक थे, उनका आत्मसमर्पण अंग्रेज़ों के सामने करवा दिया उसने। और सिराजुद्दौला से गलती क्या हो गई? सिराजुद्दौला युद्ध में खुद नहीं गया। क्यों? क्योंकि सिराजुद्दौला को मालूम था कि युद्ध तो 20 मिनट में खत्म हो जाएगा, मैं जाके क्या करूँगा? मेरे सैनिक ही मार डालेंगे अंग्रेज़ों को। वो इस गलतफहमी में रह गया। तो सिराजुद्दौला था मुर्शिदाबाद में, क्योंकि उस समय बंगाल की राजधानी थी मुर्शिदाबाद। बंगाल की राजधानी कलकत्ता तो बाद में बनी है, पहले मुर्शिदाबाद थी। तो वो मुर्शिदाबाद में बैठा रह गया, सैनिकों को भेज दिया युद्ध करने के लिए। उसको मालूम नहीं था कि मीर जाफ़र पहले ही टूट चुका है। मीर जाफ़र ने आत्मसमर्पण करा दिया तो प्लासी के मैदान में युद्ध नहीं हुआ। भारत के अट्ठारह हज़ार सैनिकों ने अंग्रेज़ों के साढ़े तीन सौ सैनिकों के सामने शर्मनाक आत्मसमर्पण किया। मीर जाफ़र की गद्दारी। और वहाँ से इतिहास पूरे देश का बदल गया। इतिहास क्या बदल गया? अंग्रेज़ों ने घोषित कर दिया, हमने युद्ध जीत लिया। फिर अंग्रेज़ों ने अठारह हज़ार सैनिकों को बंदी बना लिया और साढ़े तीन सौ अंग्रेज़ों के सैनिक, अठारह हज़ार ये सैनिक, इनको लेकर पूरी फौज बना के रॉबर्ट क्लाइव गया मुर्शिदाबाद, कलकत्ता से प्लासी से चल के मुर्शिदाबाद। तो कलकत्ता से माने प्लासी से मुर्शिदाबाद के बीच की दूरी बहुत बड़ी है, पंद्रह दिन लगा उसको घोड़े पे चलने में। तो उसने अपनी डायरी में लिखा है रॉबर्ट क्लाइव ने कि मैं घोड़े पर आगे आगे बैठता था, मेरे पीछे मेरे साढ़े तीन सौ सैनिक बैठते थे, पीछे भारत के गुलाम बनाए हुए अट्ठारह हज़ार सैनिक चलते थे और भारत के लोग सड़क के दोनों किनारे खड़े होकर हमारे जुलूस को देखते थे और उस पर तालियाँ बजाते थे। अगर भारत के लोगों ने हमको पत्थर का एक एक टुकड़ा उठाकर मारा होता तो भारत का इतिहास तो सत्रह सौ सत्तावन में ही बदल गया हो। हमारी कमज़ोरी क्या रही? विदेशी है, बहुत अच्छा है। विदेशी है, बहुत अच्छा है। आज भी है ना? कैसे मूर्ख हम हिंदुस्तानी हैं। कभी कभी मैं आगरा चला जाता हूँ, ताजमहल के आसपास कोई विदेशी आ जाए तो सारे हिंदुस्तानी उसके आसपास ऐसे इकट्ठे हो जाते हैं जैसे भगवान का दूत उतर आया कोई। होता है कि नहीं?
दिल्ली में कोई विदेशी घूमने आ जाए, मुंबई में कोई आ जाए, हम उसको ऐसे आसपास घेर लेते हैं जैसे वो देवदूत है। ये हमारी गुलामी की मानसिकता सत्रह से भी पुरानी है। इसी ने हमको गुलाम बनाया। उस समय क्या हुआ? रॉबर्ट क्लाइव विदेशी है, गोरा गोरा है, लाल लाल गाल दिखाई देते हैं, उसके पीछे 300 सैनिक, साढ़े तीन सौ सैनिक, वो भी गोरे गोरे हैं, अच्छे अच्छे दिखाई देते हैं। तो हम तो उनको देखते ही तालियाँ बजाते रह गए। अगर पत्थर उठा के मारा होता तो मर जाते वो सबके सब वहीं, और देश कभी गुलाम नहीं होता ईस्ट इंडिया कंपनी का। ये विदेशी गोरे रंग के प्रति जो मोह है ना, ये बहुत खतरनाक है, बहुत खतरनाक। हम सब हिंदुस्तानियों के खून में घुस गया है गोरा रंग, गोरा होना। मुझे इतना तकलीफ़ होती है, गुस्सा भी आता है। रविवार का अखबार जब मैं पढ़ता हूँ ना तो उसमें एक कॉलम निकलता है, वैवाहिक कॉलम, मैट्रिमोनियल। तो हरेक को उसमें लिखा रहता है, गोरी वधु चाहिए, गोरी बहू चाहिए, गोरी पत्नी चाहिए। अब सबको गोरी चाहिए तो काली कहाँ जाएँगी? मुझे समझ में नहीं आता ये गोरे रंग के प्रति इतना आकर्षण हम में क्यों आ गया? गोरा एक रंग ही है ना, काला भी एक रंग है। अब देखो ये हिंदुस्तान कैसा बावला और पागल हुआ है। हमारे भगवान श्री राम सांवले हैं कि नहीं? भगवान विष्णु सांवले हैं कि नहीं? भगवान शंकर सांवले हैं कि नहीं? सारे भगवान देवी देवता सांवले या काले, और भक्त सब अपने को गोरा होने के लिए परेशान है। और उस गोरे होने के चक्कर में क्या क्या क्रीम पाउडर लिपस्टिक पोतते रहते हैं, फेयर एंड लवली और क्या क्या। ये सारा तमाशा गोरेपन के प्रति हमारे दिमाग में जो खतरनाक स्तर तक घुसा हुआ है आकर्षण, इसी ने हमको गुलाम बनाया। रॉबर्ट क्लाइव कहता है कि जो लोग सड़क के किनारे खड़े होकर हमारे रंग को आकर्षित महसूस करते थे, अगर उन्होंने ही पत्थर उठा उठा के मारा होता तो मैं तो वहीं मर गया होता, और भारत में तो कभी ईस्ट इंडिया कंपनी का राज नहीं हुआ होता। लेकिन वहाँ हमारी गलती हो गई, हम आकर्षण में फंस गए और अंग्रेज़ों के चक्कर में गुलाम। बंगाल अंग्रेज़ों की गुलामी में चला गया और बंगाल जितना बड़ा राज्य जब अंग्रेज़ों की गुलामी में आ गया, मैंने कहा तो फिर धीरे धीरे मद्रास उनकी गुलामी में आ गया, फिर मुंबई गुलामी में आ गया, फिर पूरा भारत गुलामी में आ गया। अब जब गुलामी आ गई, तब ईस्ट इंडिया कंपनी ने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए लूट मार के। मैंने बताया ना, रॉबर्ट क्लाइव ने जैसे ही प्लासी का युद्ध जीत लिया, रॉबर्ट क्लाइव ने सिराजुद्दौला की हत्या करा दी, फिर थोड़े दिन के लिए मीर कासिम को बंगाल का राजा बना दिया, फिर मीर कासिम की हत्या करा दी, फिर मीर जाफ़र को बंगाल का राजा बना दिया, फिर मीर जाफ़र जब राजा बना तब रॉबर्ट क्लाइव ने कहा ये तो बड़ा खतरनाक आदमी है, जो अपने राजा से गद्दारी कर सकता है वो मुझसे भी गद्दारी करेगा। तो एक दिन रॉबर्ट क्लाइव ने खुद मीर जाफ़र के पेट में छुरा भोंक दिया और मार डाला उसको।
गद्दारों का यही अंजाम होता है। अब मीर जाफ़र तो मर गया। एक करोड़ स्वर्ण मुद्राओं के चक्कर में पूरे देश को हमेशा के लिए गुलाम बना गया। कुर्सी के लालच में, पैसे के लालच में वो तो मर गया, लेकिन देश गुलाम हो गया। फिर रॉबर्ट क्लाइव राजा बन गया बंगाल का। राजा बन गया तो लूटना शुरू किया और लूट के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। मैंने बताया ना, उसने अकेले कलकत्ता शहर से 900 पानी के जहाज़ भर के सोने चांदी हीरे जवाहरात लूटे। और जब लूट के लंदन ले गया तो लंदन की पार्लियामेंट में उससे बात की गई, जिरह की गई, बहस की गई कि तुम भारत से क्या लाए हो? कहने लगा, सोने चांदी के जहाज़ भर के लाया हूँ। कितने लाए हो? तो 900 जहाज़ लाया हूँ। तो इंग्लैंड का प्रधानमंत्री हैरान हो गया, कहने लगा, इतना? उसने कहा हाँ इतना। तो इंग्लैंड के प्रधानमंत्री ने पूछा, ये कहाँ से लाए हो? पूरे भारत से? उसने कहा, पूरे भारत से नहीं, भारत के एक शहर कलकत्ता से। पूरे भारत में तो पता नहीं कितना सोना चांदी है। तो फिर उससे पूछा गया, ये कितना है? पैसे कितने हैं? माने कितना है पैसे में ये सारा सामान? तो उसने कहा वन थाउज़ेंड मिलियन स्टर्लिंग पाउंड। ये उसने रकम बताई थी। इसको लिख लो आप। एक हज़ार मिलियन स्टर्लिंग पाउंड। लूट का जो धन ले गया, सोना, चांदी, हीरे, जवाहरात, मुन्ना, माणिक, मोती, जो भर भर के 900 जहाज़ ले गया था, उसकी रकम उसने बताई एक हज़ार मिलियन। मिलियन समझते हैं? दस लाख। एक हज़ार गुणा दस लाख स्टर्लिंग पाउंड। और एक स्टर्लिंग पाउंड इस समय है लगभग अस्सी रुपए का। और सत्रह सौ सत्तावन के स्टर्लिंग पाउंड की आज तक की कीमत 300 गुनी कम हुई है। तो एक हज़ार लिखो, एक हज़ार, फिर उसमें दस लाख का गुणा करो, फिर उसमें तीन सौ का गुणा करो, फिर अस्सी का गुणा करो, इतनी रकम लूटकर अकेला एक रॉबर्ट क्लाइव ले गया है। मैं बताता हूँ फिर से, एक हज़ार लिखो, फिर दस लाख का गुणा करो उसमें, एक हज़ार गुणा दस लाख, फिर गुणा तीन सौ और गुणा अस्सी तो आज के हिसाब से रकम निकलेगी। लाखों करोड़ों रुपए में निकलेगी। निकाल लेना इसको आप। मैंने आंकड़ा बता दिया। आप लोगों को यह समझाना, जब आप गांव-गांव जाओ कि विदेशी कंपनियों को भगाने के लिए हमने जो आंदोलन शुरू किया है, क्यों? क्योंकि एक विदेशी कंपनी आई ईस्ट इंडिया, उसका एक अधिकारी था रॉबर्ट क्लाइव, वो इतना धन लूट कर ले गया इस देश में से तो विदेशी कंपनियों को रहना खतरनाक होता है देश में। और रॉबर्ट क्लाइव अकेला एक अधिकारी नहीं था, ऐसे हिंदुस्तान में चौरासी अधिकारी आए। रॉबर्ट क्लाइव आया, उसने लूटा, फिर वॉरेन हेस्टिंग्स आया, उसने लूटा, फिर कर्जन आया, उसने लूटा, फिर लिनलिथगो आया, उसने लूटा, फिर डिकिंस आया, उसने लूटा, फिर विलियम बेंटिंक आया, उसने लूटा, फिर कॉर्नवालिस आया, उसने लूटा। ऐसे एक नहीं, चौरासी अधिकारी आए और लूट लूट के लाखों करोड़ों रुपए की संपत्ति ले गए यहाँ से।
परिणाम क्या हुआ? परिणाम यह हुआ कि जो देश के एक एक घर में सोने चांदी के सिक्कों का ढेर लगा रहता था, ईस्ट इंडिया कंपनी के लगभग सौ साल की लूट में सारा देश कंगाल और भिखारी हो गया। गरीबी पूरे देश में फैल गई। हम हिंदुस्तान को भगवान ने गरीब नहीं बनाया। दुनिया के बहुत सारे देशों को भगवान ने गरीब पैदा किया है। दुनिया में ऐसे बहुत सारे देश हैं जो बहुत गरीब हैं भगवान के कारण, क्योंकि उनके देश में कोई संपत्ति नहीं है प्राकृतिक। प्राकृतिक संपत्ति आप समझते हैं, सोना, चांदी, कोयला, हीरे, जवाहरात, जिन देशों में बिल्कुल नहीं है, वो भगवान के द्वारा गरीब पैदा किए गए भारत में तो हज़ारों किस्म की संपत्ति है। हम गरीब भगवान ने नहीं बनाए, हमारी गरीबी तो ईस्ट इंडिया कंपनी और अंग्रेज़ों की लूट में से आई है। ये ध्यान रखना है हम इतना लूटा और फिर दूसरे तरीके से लूटा कि जो कारीगर कपड़ा बनाते थे, उनसे कपड़ा लूट लिया और उनके साथ समझौते किए कपड़ा बनाने वाले कारीगरों से कि वो जितना भी कपड़ा बनाएँगे, सारा ईस्ट इंडिया कंपनी को मुफ़्त में देना पड़ेगा। और जो कारीगर ये कपड़ा नहीं देता था मुफ़्त में, उसके अंगूठे काट लिए जाते थे, उसका हाथ काटा जाता था। फिर ईस्ट इंडिया कंपनी ने एक कानून बनाया कि भारत के किसान जो भी अनाज पैदा करते हैं, उसका 90 प्रतिशत अंग्रेज़ों को देना पड़ेगा। अगर कोई किसान 100 कुंटल अनाज पैदा करता है तो 90 कुंटल अंग्रेज़ों को देना पड़ेगा और किसानों को लूटना शुरू कर दिया अंग्रेज़ों ने। फिर हमारे जो व्यापारी थे ना, व्यापारियों को लूटना शुरू किया अंग्रेज़ों ने। कैसे लूटना? व्यापारियों पे टैक्स लगा दिया अंग्रेज़ों ने। कोई भी व्यापारी माल बनाएगा, उत्पादन करेगा तो उस पर अंग्रेज़ों ने साढ़े तीन सौ प्रतिशत टैक्स लगा दिया। जैसे सौ रुपए का कपड़ा मैं पैदा करूँ, उस पर तीन सौ पचास रुपए टैक्स देना पड़ेगा। फिर उस कपड़े को बेचूं तो बेचने के लिए टैक्स देना पड़ेगा। फिर बेचकर मुनाफा कमाऊं तो मुनाफे पर टैक्स देना पड़ेगा, इनकम टैक्स। ऐसे बीसियों किस्म के टैक्स लगा दिए और व्यापारियों को लूटना शुरू कर दिया। तो कारीगरों को लूटा, व्यापारियों को लूटा, किसानों को लूटा और लूटने आर्थिक रूप से और दूसरे काम बहुत किए अंग्रेज़ों ने। दूसरे काम क्या किए? जहाँ जहाँ अंग्रेज़ जाते थे लूटमार करने के लिए, किसी भी गाँव और किसी भी शहर में, वहाँ अगर उनको हमारे देश की माताएँ बहनें जो सुंदर हैं शरीर में दिखाई दे जाएँ तो अंग्रेज़ उनको छोड़ते नहीं थे बिना बलात्कार किए। धन तो लूटा ही हमारा, हमारी माँ बहन बेटियों की इज़्ज़त भी लूटी उन्होंने।
और माँ बहन बेटियों के साथ इतना बुरा बर्ताव करते थे कि वो पढ़ते समय मुझे खून खौलता है। हमारी माताओं, बहनों, बेटियों के साथ अंग्रेज़ों का बर्ताव कैसा होता था? कोई सुंदर महिला अंग्रेज़ों को दिखाई दे जाए, उसको सरेआम नंगा करते थे। फिर उस महिला के स्तन का जो अग्र भाग होता है, उसको लोहे के चिमटे से दबाते थे और तब तक दबाते थे जब तक खून ना निकल आए और इस पर अंग्रेज़ हँसते थे और वो माँ, बहन, बेटी चीखती और चिल्लाती थी। जब वो बेढल हो जाती थी, गिर पड़ती थी, तब अंग्रेज़ उसके साथ बलात्कार करते थे और सामूहिक बलात्कार करते थे और बाद में उसकी गर्दन काट देते थे और उसको फेंक के चले जाते थे। ये अंग्रेज़ किया करते खाली लूटमार नहीं करते थे, माताओं, बहन, बेटियों के साथ व्यभिचार किया करते और एक खतरनाक काम अंग्रेज़ किया करते थे इस देश में कि जिस इलाके में गए लूटमार करने के लिए, वहाँ के लोगों का धर्म बदलवा दो, मारो, पीटो उनको और ईसाई बना दो उनको। जो हिंदू धर्म का पालन करते हैं, भारतीय धर्मों का पालन करते हैं, मार पीट के ईसाई बनाते थे। जो नहीं बनता था उसके नाखून खींच लेते थे। ऐसे अत्याचार किया करते पैर के नाखून खींचते थे, उंगलियों के नाखून खींचते और कई बार क्या होता था कई कई गाँव में इकट्ठे लोग हो जाते थे संघर्ष करने के लिए तो बर्फ़ की सिल्लियों पर लोगों को नंगा लिटाकर ऊपर से बैंत की मार मारते थे अंग्रेज़। ऐसे अत्याचार कर। और कई तरह के अत्याचार वो ऐसे किया करते थे, किसानों से टैक्स लेना वो तो एक अलग बात है, किसानों से जमीनें छीन लेना। कल मैं सुना रहा था ना, डलहौजी नाम का एक अंग्रेज़ था, उसने एक कानूनी बना दिया ज़मीन छीनने का, जिस कानून का नाम है लैंड एक्विजिशन। एक एक गाँव के 25-25 हज़ार किसानों से एक एक दिन में जमीनें छीनते थे। तो जमीनें छीनने का अत्याचार, माँ बहन बेटियों के साथ बलात्कार का अत्याचार, पैसे की लूटमार का अत्याचार, धर्म परिवर्तन का अत्याचार, ऐसे सब तरह के अत्याचार अंग्रेज़ और ईस्ट इंडिया कंपनी कर रहे थे, तब उनके खिलाफ भारत में विद्रोह हुआ था और तब भारत के लोगों ने बगावत की थी। पहला विद्रोह तो हुआ अठारह सौ सत्तावन में, आप सभी जानते हैं। नाना साहब पेशवा ने बिठूर जैसे छोटे से स्थान पर संगठन बनाकर भारत को आज़ाद करने का संकल्प कराया और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की कहानी आप सब जानते हैं। मंगल पांडे ने एक अंग्रेज़ अधिकारी को गोली मारी थी, मेजर ह्यूसन को, ढेर हो गया। उसके बाद कुछ अंग्रेज़ों ने पकड़ लिया और आठ दिन बाद मंगल पांडे को फांसी पे चढ़ा दिया। तो मंगल पांडे के जो सहयोगी थे, उन्होंने नौकरी छोड़ दी, संकल्प उठा लिया, हाथ में गंगा जली उठाई और कसम खाई कि जिन अंग्रेज़ों ने मंगल पांडे को अत्याचार करके मारा है, हम इन अब अंग्रेज़ों को मारेंगे। तो पहली बार भारत के लोगों में जोश आया, पहली बार भारत के लोगों में बलवती हुई भावना प्रतिकार करने की, प्रतिशोध करने।
और आपको मालूम है कि मंगल पांडे के 1100 सहयोगी थे, सबने नौकरी छोड़ दी। पाँच पाँच छह छह का समूह बना लिया। एक एक गाँव, दो दो गाँव, तीन तीन गाँव घूमना शुरू किया। उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम चारों दिशाओं में फैल गए। गाँव गाँव अंग्रेज़ों के अत्याचार की कहानियाँ सुनाना शुरू किया तो लोगों का खून उबलने लगा और संगठन बनने लगा और वो संगठन एक दिन इतना ताकतवर हुआ कि नाना साहब पेशवा जैसे एक व्यक्ति का शुरू किया हुआ संगठन बहुत जल्दी सात लाख बत्तीस हज़ार क्रांतिवीरों का संगठन बन गया। और थोड़े ही दिन के बाद चार करोड़ से ज़्यादा लोग उसमें शामिल हो गए। फिर यह तय हुआ कि एक साथ अंग्रेज़ों को पूरे देश से मार के भगा देना है, एक साथ। तो उसकी तारीख तय हुई 31 मई अठारह सौ सत्तावन। पूरे देश में अंग्रेज़ों के साथ विद्रोह होगा, बगावत होगी और हर जगह जो अंग्रेज़ मिलेगा उसको मार डाला जाएगा। ये साढ़े चार करोड़ भारतवासियों ने संकल्प ले लिया। सवा चार करोड़, सॉरी। और उसमें से गलती क्या हो गई? गलती ये हो गई कि 31 मई अठारह सौ सत्तावन की तारीख तय हुई एक साथ पूरे देश में बगावत करने की, लेकिन यहाँ मेरठ में कुछ क्रांतिकारियों ने 20 दिन पहले ही उस बगावत को शुरू कर दिया 10 मई अठारह सौ सत्तावन। गड़बड़ ये हो गई। माने अति उत्साह जो है ना, बहुत खतरनाक होता है। जब तय हुआ कि पूरे देश में 31 मई को एक साथ विद्रोह करेंगे अंग्रेज़ों के खिलाफ तो मेरठ में 10 मई को करने की कोई ज़रूरत नहीं थी। लेकिन मेरठ में कुछ जाट समूह के लोग थे जिन्होंने पूरा आओ न देखा ताओ अंग्रेज़ों पर चढ़ बैठे और 10 मई शाम को पाँच बजे पूरे मेरठ शहर के हर अंग्रेज़ के घर में उन्होंने आग लगा दी। अंग्रेज़ घर के साथ जलकर मर गए और पूरा मेरठ डेढ़ दिन में अंग्रेज़ों की गुलामी से आज़ाद हो गया। जो अंग्रेज़ घरों में से निकलकर भागे ना, उनको जाट समूह की महिलाओं ने हंसिए से काट डाला, गर्दन काट दी। आप जानते हैं जब अत्याचार बहुत होता है ना तो आदमी फिर होशो हवास खो देता है। वैसे भारत के लोग अहिंसावादी हैं, चींटी को भी नहीं मारते, मक्खी को भी नहीं मारते, कहते हैं चींटी मारेंगे तो पाप लगेगा। हम कितने अहिंसावादी हैं, अपने घर में सवेरे सवेरे झाड़ू लगाते हैं ना, वो झाड़ू के नीचे भी चींटी आके ना मर जाए, इसके हिसाब से झाड़ू बनाते हैं। वो आपने देखा भारत की जो झाड़ू होती है, आगे से खुली हुई होती है, पीछे से एकदम बंद होती है, वो खुला हुआ इसलिए रखते हैं कि चींटी आए तो बीच में से निकल जाए, मरे नहीं। इतने अहिंसावादी हैं, सवेरे झाड़ू लगाएँगे तो चींटी भी नहीं मरनी चाहिए।
लेकिन जब अपने पे आ गए और होशो हवास खो दिया और गुस्सा और प्रतिशोध की भावना इतनी बढ़ गई तो मेरठ की महिलाओं ने अंग्रेज़ों के गर्दन काट दिए हंसिए से। तो ये इस बात को बताता है कि किसी भी समाज की, किसी भी समूह की परीक्षा नहीं लेनी चाहिए कभी भी। अंग्रेज़ों ने वही गलती की, हमारी परीक्षा ली। अत्याचार किए और हद से ज़्यादा जब वो अत्याचार ऊपर गुजर गए तो काट दिया। डेढ़ दिन में पूरा मेरठ अंग्रेज़ों से आज़ाद हो गया। फिर दिल्ली में हुआ, दिल्ली पाँच दिन में आज़ाद हो गई। दिल्ली में तेरह हज़ार से ज़्यादा अंग्रेज़ों को मार डाला हिंदुस्तानियों ने पाँच दिन। दिल्ली आप कभी गए हैं? दरियागंज? दरियागंज दिल्ली वाले बैठे होंगे। दरियागंज में एक पोस्ट ऑफ़िस है। ये पोस्ट ऑफ़िस लाल खून का केंद्र बन गया था उस जमाने। ये दिल्ली के दरियागंज का पोस्ट ऑफ़िस है ना, सबसे ज़्यादा अंग्रेज़ों का कत्लेआम इसी एक जगह पर हुआ था। कारण क्या था कि जहाँ आज पोस्ट ऑफ़िस है, वहाँ चर्च हुआ करता था। तो ज़्यादा अंग्रेज़ वहाँ प्रार्थना करने के लिए आया करते थे। तो दिल्ली वासियों ने एक दिन रविवार का दिन जहाँ प्रार्थना करने के लिए आएँगे, वो तय कर लिया और इकट्ठे हो गए सबके सब। चर्च में जैसे ही घुसे तो ये चर्च में घुसे और मारकाट ऐसी मचाई, कोई ज़िंदा नहीं बचा। दिल्ली के इतिहास को जब मैं पढ़ता हूँ छोटी छोटी गलियाँ हैं ना दरियागंज में, लाल खून से नालियाँ भर गई थी। पाँच दिन इतना कत्लेआम हुआ था दिल्ली। फिर दिल्ली के बाद बरेली में हुआ, शाहजहांपुर में हुआ, सहारनपुर में हुआ, यहाँ रुड़की में हुआ, जहाँ जहाँ अंग्रेज़ों की छावनियाँ थी, सब जगह उनका पूरे हिंदुस्तान में नरसंहार शुरू हुआ। तीन महीने में अंग्रेज़ खत्म हो गए। तीन लाख पैंसठ हज़ार अंग्रेज़ तीन महीने में मारे गए इस देश में। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में इतना ज़बरदस्त तूफ़ान। अंग्रेज़ मारे गए तो अंग्रेज़ों का शासन खत्म हो गया। ईस्ट इंडिया कंपनी का झंडा उतर गया, यूनियन जैक हटा दिया गया, भारत का झंडा हर जगह लहराने लगा। भारत के स्थानीय राजाओं ने सत्ता संभालना शुरू कर दिया। 10 मई अठारह सौ सत्तावन से शुरू हुई क्रांति। एक सितंबर अठारह सौ सत्तावन को जब गणना की गई पूरे देश में तो तीन चार ही अंग्रेज़ ज़िंदा बचे थे, सब मारे गए। तीन लाख पैंसठ हज़ार। जो बचे वो भाग गए लंदन। और जो भागे ना वो कैसे भागे? उन्होंने अपने शरीर को कोयला लगा लगा के काला किया। उसमें बच गए वो। हाँ। काला अगर नहीं किया होता शरीर तो वो भी मारे जाते, क्योंकि हिंदुस्तानी उस समय इतने खून के प्यासे थे, जो गोरी चमड़ी वाला मिले, उसी की गर्दन काट।
वो एक ऐसा दौर इस देश में पैदा हुआ था कि जहाँ गोरी चमड़ी वाला मिले, बस उसी को नाप। तो अंग्रेज़ों ने शरीर पे कोयला मला, कालिख मली, एकदम काले होके छुप छुप के दिल्ली से और कहाँ कहाँ से निकल गए। लंदन पहुँच गए, वहाँ कहानी सुनाई उन्होंने कि भारत में तो ऐसा हो गया है तो लंदन परेशान हो गया, अंग्रेज़ों की सरकार परेशान हो गई कि भारतवासियों में इतना गुस्सा कैसे पैदा हो गया। तो उन्होंने कहा कि उसके ये ये कारण रहे तो अब भारत पर फिर कब्जा करना चाहिए, फिर जाना चाहिए, क्योंकि धन संपत्ति तो अभी हम लूट नहीं पाए, अभी तो सौ साल ही लूटा है और सौ साल लूटना है। तो अंग्रेज़ों ने योजना बनाई और उस योजना में यह तय किया गया कि भारत में एक जमाने में मीर जाफ़र ने अंग्रेज़ों की मदद की थी तो ढूंढो कौन कौन मीर जाफ़र अभी भारत में बचा हुआ है। तो अंग्रेज़ों ने यहाँ के राजाओं के बीच में एक सर्वेक्षण करवाया और ये पता लगाया कि कौन कौन राजा अंग्रेज़ों की मदद कर सकता है। तो भारत में कई राजा ऐसे निकले गद्दार, जिनका नाम लेके टेस्ट खराब नहीं करना चाहता मैं आपको। बीस खानदान ऐसे निकले जिन्होंने बहुत गद्दारी की है। कुछ पंजाब के, कुछ हरियाणा के, कुछ आंध्र प्रदेश के, कुछ कर्नाटक के। इन्होंने अंग्रेज़ों को चिट्ठियाँ लिखी और राजाओं ने चिट्ठियों में लिखा कि आप वापस आ जाइए, हम आपकी मदद करेंगे, आपको सैनिक देंगे, आपको पैसा देंगे, सारी मदद करेंगे। और जहाँ क्रांतिकारियों का गढ़ है, वो हम आपको बताएँगे और आप क्रांतिकारियों को मारो और फिर से भारत पे कब्जा करो। तो एक नवंबर अठारह से फिर अंग्रेज़ वापस आने लगे और एक एक करके उन्होंने क्रांतिकारियों के जो अड्डे थे उनको नाश करना शुरू किया। कल मैंने बिठूर की कहानी आपको सुनाई थी, बिठूर का नाश किया, फिर कानपुर का, फिर लखनऊ का, फिर इलाहाबाद का। और गद्दार राजाओं ने अंग्रेज़ों की मदद करके सैनिक और पैसा देके क्रांतिकारियों को मरवाने का काम किया। उनमें कई क्रांतिकारी हमारे मारे गए, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई मारी गई, आप सभी जानते हैं। नाना फड़नवीस मारे गए, आप सभी जानते हैं। नाना साहब पेशवा तो काफ़ी दिन बचे रहे, लेकिन अंत में उनको भी मार डाला। तात्या टोपे भी बचे रहे, लेकिन अंत में अंग्रेज़ों ने उनको भी ढूंढ कर मार डाला। तो एक एक करके सारे क्रांतिकारी खत्म हो गए, अंग्रेज़ों का फिर कब्जा हो गया और ये देश फिर से गुलाम हो गया। उस गुलामी के बाद फिर क्रांतिकारियों ने इकट्ठा होना शुरू किया और धीरे धीरे इकट्ठे होते होते 1905 आ गया और 1905 में जब क्रांतिकारी इकट्ठे हुए तो लड़ाई का तरीका बदल गया। पहले लड़ाई अंग्रेज़ों से सीधे सीधे हुई, आर पार की। अंग्रेज़ों ने बंदूक चलाई तो हमने भी बंदूक चलाई। अंग्रेज़ों ने तलवार चलाई, हमने भी उनके सिर काटे। अठारह में लड़ाई ऐसे हुई। 1905 में लड़ाई का तरीका बदल गया। लोकमान्य तिलक, लाला लाजपत राय, विपिन चंद्र पाल ने कहा कि अंग्रेज़ों को तलवारों से हरा नहीं सकते, बंदूकों से मार नहीं सकते, क्योंकि हम मारेंगे और आएँगे, और मारेंगे और आएँगे, और ये अंतहीन सिलसिला है। तो लोकमान्य तिलक ने कहा कि इन अंग्रेज़ों की जड़ खो दो।
इनकी जड़ में मट्ठा डालो। कहते हैं ना, एक पेड़ काटो तो ऊपर के पत्ते तोड़ दो, टहनी काट दो, फिर उगाएगा फिर उगाएगा फिर उगाएगा। लेकिन जड़ में ही मट्ठा डाल दो तो पेड़ पूरा ध्वस्त हो जाएगा। तो अंग्रेज़ों की जड़ कहाँ थी? अंग्रेज़ों की जड़ थी उनका व्यापार। व्यापार क्या था? इंग्लैंड से माल लाते थे, भारत में बेचते थे, वो मुनाफा उनको मिलता था, ये उनका सबसे बड़ा आधार था। तो लोकमान्य तिलक, लाला लाजपत राय, विपिन चंद्र पाल ने कहा कि अगर इनका ये आधार हम तोड़ देंगे तो अंग्रेज़ हमेशा के लिए टूट जाएँगे। इसलिए स्वदेशी आंदोलन शुरू हुआ और इसलिए इस देश के लोगों ने गली गली गाँव गाँव घर घर विदेशी माल का बहिष्कार और स्वदेशी माल का स्वीकार, ये मंत्र गुंजायमान किया। और ये आंदोलन इतना ज़बरदस्त निकला, मैंने बताया ना आपको 1905 में शुरू हुआ 1911 तक आते आते हिंदुस्तान में अंग्रेज़ी माल बिकना बंद हो गया, अंग्रेज़ों का कपड़ा बिकना बंद हो गया, अंग्रेज़ों की चीनी बिकना बंद हो गई, अंग्रेज़ों का ब्लेड बिकना बंद हो गया, अंग्रेज़ों का नील बिकना बंद हो गया, उनका सारा माल बिकना बंद हो गया तो वो परेशान हो गए। और परेशान होने के बाद फिर भारत के नेताओं से उन्होंने बातचीत करने की कोशिश की। एक बार भारत के नेताओं को झांसा दिया, आप जैसा कहेंगे हम वैसा करेंगे, लेकिन आप बहिष्कार मत करवाइए। तो विपिन चंद्र पाल, लाला लाजपत राय ने कहा, आप पर भरोसा नहीं, अंग्रेज़ों पर भरोसा नहीं। लाला लाजपत राय कहा करते थे कि दुनिया में किसी भी जाति पर भरोसा किया जा सकता है, अंग्रेज़ जाति पर तो बिल्कुल भरोसा नहीं कर सकता। तो इन क्रांतिकारियों ने आंदोलन आगे बढ़ाया, आगे चलाया, अंग्रेज़ों में कमज़ोरी आती गई, मुनाफा मिलना बंद हो गया और जहाँ जहाँ अंग्रेज़ टैक्स लगाते थे, लोगों ने टैक्स देना बंद कर दिया। अंग्रेज़ टैक्स लगाते थे ना, लोग कहते थे टैक्स भरेंगे नहीं, तुमको जो करना है कर लो। तो अंग्रेज़ क्या करते थे, जेलों में डाल देते थे। तो लोग कहते थे चलो हम जेल में रहेंगे। तो शुरू में तो क्या हुआ कि कुछ लोग जेल में गए, बाद में जेल भर गई, रहने को जगह नहीं मिली, तो अंग्रेज़ भी परेशान हो गए कि अब कहाँ लाएँ इनको। दिल्ली की जेल थी सेंट्रल जेल, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा उस जमाने में 10 से ग्यारह हज़ार कैदी रह सकते थे और दिल्ली में साठ हज़ार से व्यापारियों ने टैक्स देना बंद कर दिया अंग्रेज़ों को, देंगे ही नहीं, तुमको जेल में डालना डाल दो। उस जमाने में हिंदुस्तान के लोगों का डर निकल गया था जेल जाने से। भारत के लोग डरना बंद कर दिए, जेल जाएँगे चले जाएँगे, टैक्स नहीं देंगे अंग्रेज़ों, जेल जाना पड़ेगा जाएँगे, उनका सामान नहीं खरीदेंगे। किसानों ने टैक्स देना बंद कर दिया, जो लगान लगता था ना नब्बे प्रतिशत वो बंद कर दिया। व्यापारियों ने टैक्स देना बंद कर दिया और व्यापारियों ने अंग्रेज़ों का माल बेचना बंद कर दिया, ग्राहकों ने खरीदना बंद कर दिया, तो सब तरफ़ से मार पड़ी कि नहीं अंग्रेज़ों पर। और उसी समय क्या हुआ, उसी समय 1914 में प्रथम विश्व युद्ध हो गया।
तो अंग्रेज़ों को और मार पड़ी। उस विश्व युद्ध में उनका बहुत खर्चा हुआ। इधर से आमदनी कम हो गई, उधर युद्ध का खर्चा बढ़ गया तो इंग्लैंड कर्जदार देश हो गया। तो फिर धीरे धीरे कमज़ोरी बढ़ती गई। फिर हिंदुस्तान में क्या हुआ? लोकमान्य तिलक की मृत्यु हो गई, क्योंकि उनको बीमारी हो गई। उस जमाने में लोकमान्य तिलक गांव-गांव जाके भाषण दिया करते थे। तो भाषण देने के लिए माइक नहीं होता था, अकेले गला फाड़ फाड़ के बोलना पड़ता। आपको मालूम है, बोलने में बहुत ऊर्जा खर्च होती है। पूरा गला खराब हो गया था लोकमान्य तिलक का, फेफड़े गल गए थे, टीबी हो गई उनको। और 1920 में उनकी मृत्यु हो गई। इसी तरह लाला लाजपत राय को अंग्रेज़ों ने देश निकाला दे दिया, भारत से भगा दिया। उनके ऊपर मुकदमेबाजी इतनी की कि उनको देश से निकल के जाना पड़ा। लेकिन भगवान ने फिर क्या किया? लोकमान्य तिलक, लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पाल का जो लीडरशिप था ये टूट गया। उसी समय गांधी जी आ गए। और ये जो इनके एक कार्यकर्ता थे, एक करोड़ चौबीस लाख, गांधी जी ने इन्हीं कार्यकर्ताओं को अपने साथ लिया और उससे भी बड़ा स्वदेशी आंदोलन शुरू कर दिया। गांधी जी ने एक कदम आगे बढ़ के क्या किया कि हम विदेशी कपड़े की तो होली जलाएँगे, खुद अपने हाथ से चरखा काट कर सूती खादी कपड़ा बनाएँगे और वही पहनेंगे। लाल बाल पाल के जमाने में स्वदेशी आंदोलन का उद्देश्य था विदेशी कपड़े की होली जलाना। गांधी जी के आने के बाद उद्देश्य हुआ विदेशी कपड़े की तो होली जलाना, अपना स्वदेशी कपड़ा खुद बनाना और खुद पहनना। तो गांव-गांव गांधी जी ने चरखा चलवाया और लाखों कार्यकर्ता उसमें जुड़ गए चरखा चलाने में। खादी बनना शुरू हुई तो लोगों ने अंग्रेज़ी कपड़ा छोड़कर खादी खरीदना शुरू किया और अंग्रेज़ों को फिर पैसा मिलना बंद हुआ। पहले अंग्रेज़ क्या करते थे, सारा कच्चा माल यहाँ से कॉटन ले जाते थे लंदन और फिर कपड़ा बनता था, फिर यहाँ आके बिकता था। जब खादी यहीं बनने लगी तो कॉटन लंदन जाना बंद हो गया, तो लंकाशायर और मानचेस्टर की मिलें बंद हो गई। गांधी जी के आने के बाद ऐसा ज़बरदस्त पूरे देश में आंदोलन चला कि इंग्लैंड की कपड़ा मिलें बंद हो गई, क्योंकि उनको कॉटन मिलना बंद हो गया, क्योंकि उस कॉटन से यहीं खादी बनने लगी। फिर गांधी जी के प्रभाव में कुछ लोग आए। एक बड़े नेता थे इस देश में, सॉरी नेता नहीं उद्योगपति, जमशेद जी टाटा, उनकी गांधी जी से मुलाकात हो गई। तो गांधी जी ने उनको समझाया कि आपके पास पैसा है, पूंजी है। एक जमाने में भारत लोहा बनाता था, सारी दुनिया को बेचता था, तीन हज़ार साल हम एक्सपोर्ट करते थे, आप फिर लोहा बनाना शुरू करिए, क्योंकि उस समय लोहे का कच्चा माल लंदन जाता था, लोहा बन के आता था। तो गांधी जी ने कहा लोहा नहीं, यहीं बनना चाहिए। तो जमशेद जी टाटा ने 1911 में कारखाना खड़ा कर दिया फिर से इस देश में लोहा बनाने का। आपको मालूम है जमशेदपुर झारखंड में, ये उसी 1911 में खड़ा किया है, स्वदेशी आंदोलन की ताकत पर खड़ा हुआ ये पूरा जमशेदपुर।
बंगाल के एक बड़े व्यक्ति हुआ करते थे जो वैज्ञानिक थे और उद्योगपति थे, उनका नाम था वीसी राय, विधान चंद्र राय। वो गांधी जी से प्रभावित हुए और उन्होंने एक बहुत बड़ी कंपनी खड़ी कर दी जिसका नाम है बंगाल केमिकल्स। उस जमाने में केमिकल की सारी चीज़ें इंग्लैंड से आती थी। उन्होंने कहा, इंग्लैंड से क्यों खरीदेंगे? हम खुद बनाएँगे। तो बंगाल केमिकल्स नाम की बहुत बड़ी स्वदेशी कंपनी खड़ी हुई, टाटा स्टील नाम की बड़ी स्वदेशी कंपनी खड़ी हुई। ऐसे धीरे धीरे सैकड़ों भारत की स्वदेशी कंपनियाँ खड़ी होती गईं। अंग्रेज़ों का माल बिकना धीरे धीरे बंद होता गया। बाद में कहानी आई 1930 में नमक सत्याग्रह हुआ, उसमें अंग्रेज़ों की और ज़्यादा कमर टूटी। फिर 1942 में भारत छोड़ो हो गया, उसमें तो अंग्रेज़ पूरी तरह से खत्म हो गए। क्योंकि 1942 में दूसरा विश्व युद्ध चल रहा था, उसमें अंग्रेज़ों की बुरी तरह से मार कर रहा था हिटलर। तो हिटलर ने इतना पीटा अंग्रेज़ों को कि इनके सारे पैर उखड़ गए। फिर 1942 में अंग्रेज़ों ने तय कर लिया कि हम भारत छोड़कर चले जाएँगे, अब यहाँ हम रह नहीं पाएँगे, क्योंकि जब उनका माल नहीं बिकेगा तो यहाँ रह के करेंगे क्या? तो ये स्वदेशी आंदोलन की ताकत ने 1942 में अंग्रेज़ों को मजबूर कर दिया और उन्नीस में अंग्रेज़ 15 अगस्त को भारत छोड़कर भाग गए। ये कहानी स्वदेशी आंदोलन की। तो इस कहानी को इतने विस्तार से मैंने क्यों सुनाया? ताकि आप इस कहानी को दूसरों को सुना सकें। हम जब लोगों से कहेंगे ना स्वदेशी की बात करेंगे, स्वदेशी का आग्रह करेंगे, तो लोग पूछेंगे भाई क्यों? तो उनसे कहो कि ये स्वदेशी आंदोलन हमारी आज़ादी का आधार है, हमारी स्वतंत्रता का आधार है, हमारे क्रांतिकारियों का बीज मंत्र है। इसी स्वदेशी की ताकत पर हमने देश की आज़ादी पाई है, इसलिए स्वदेशी का आग्रह हमारे जीवन में होगा। अब ये तो हो गई कहानी आज़ादी के पहले की। अब थोड़ी बात की कहानी बता। आज़ादी आ गई, देश में हमारी सरकार बन गई, पंडित जवाहरलाल नेहरू देश के प्रधानमंत्री बन गए। जब वो प्रधानमंत्री बने तो कैबिनेट की बैठक हुई, उसमें ये बात आई कि भाई देश का विकास करना है तो क्या करें? देश का विकास करना है ना, अपने रास्ते पे अपने तरीके से चलाना है, स्वदेशी बनाना, स्वावलंबी बनाना है तो क्या करें? तो देश में उद्योग धंधे होने चाहिए होने चाहिए कि नहीं? बेकारी कम हो, गरीबी कम हो तो उद्योग धंधे हो, अपना माल हम खुद बनाएँ, दूसरों के सामने हाथ ना फैलाएँ, पूरा उत्पादन होना चाहिए। तो उद्योग धंधों के लिए पैसे चाहिए। खजाना देखा तो खाली था, पैसे थे ही नहीं। क्यों? अंग्रेज़ों ने लूट लिया सारा। और जो थोड़ा बच गया था पैसा, वो पाकिस्तान के बंटवारे में देना पड़ा। आपको मालूम है, पचपन करोड़ रुपया थोड़ा बच गया था हमारे पास, वो पाकिस्तान का बंटवारा हुआ तो अंग्रेज़ों ने ऐसा समझौता करवाया कि वो पचपन करोड़ पाकिस्तान को देना पड़ा, तो अपने खजाने में कुछ था नहीं। अब सरकार के सामने समस्या क्या आई कि उद्योग लगाना है, व्यापार करना है, पैसे है नहीं तो क्या करें? तो कहीं से पैसे लाओ। तो वहाँ फिर एक दूसरी गलती हुई।
दूसरी गलती क्या हुई कि अगर पैसे नहीं है और पैसे लाने हैं तो रास्ता ये अपनाना चाहिए कि पैसे अपने यहाँ पैदा करो, पूंजी का उत्पादन करो। पूंजी का उत्पादन कहाँ होता है? खेती से। आप जानते हैं पूंजी जो है ना कैपिटल, वो खेत में से पैदा होती है, कारखाने में से नहीं। वो कैसे होती है? हम खेत में एक बीज डालते हैं गेहूँ का तो उसका बाल बनता है ना पौधा। पौधा बनता है, पक जाता है, फिर काटते हैं तो कितने गेहूँ के दाने निकलते हैं? साठ, सत्तर, अस्सी, इतने ही निकलते हैं ना। एक दाना डाला, साठ पैदा हो गए, एक दाना डाला, सत्तर हो गए, एक दाना डाला, अस्सी हो गए। तो दाना तो हमने एक डाला और पैदा हो गए अस्सी दाने। तो जो उन्यासी दाने ज़्यादा हुए, वो पूंजी बन गई हमारी। खर्चा किया एक दाने का, पैदा हो गए अस्सी दाने। कई कई जगह तो भारत में गेहूँ के ऐसे बीज हैं जहाँ एक बीज डालो तो सवा सौ गेहूँ के दाने निकलते हैं बाल में। एक मैंने देखा मध्य प्रदेश में, एक बीज डालो तो डेढ़ सौ दाने निकलते हैं, एक बाल में तीन बाल निकलती है। तो पूंजी पैदा होती है धरती में से, धरती माता है जो खेती में इतना उत्पादन देती है, उसमें से पूंजी पैदा होती है। तो क्या करना चाहिए था? उस समय जब भारत सरकार के सामने ये समस्या आई कि कारखाने लगाने, उद्योग करना, व्यापार करना, पैसे की ज़रूरत है तो खेतों की तरफ़ ध्यान देना चाहिए था, किसानों को सुविधाएँ देनी चाहिए थी, किसानों को बढ़ावा देना चाहिए था, किसान पूंजी पैदा करके देते और उस पूंजी से हम देश का विकास करते, लेकिन हमारे नेताओं ने गलती कर दी। गलती क्या कर दी? किसानों की तरफ़ ध्यान नहीं दिया, खेतों की तरफ़ ध्यान नहीं दिया, पूंजी के लिए विदेशों से कर्ज मांगना शुरू कर दिया। जिस हिंदुस्तान ने अपने इतिहास में कभी किसी देश से कर्ज नहीं लिया था, उस हिंदुस्तान ने आज़ादी के बाद उन्नीस सौ बावन में पहली बार दुनिया से कर्ज मांगा। आपको यह सुनकर बहुत दुख होगा कि उन्नीस तक हम दुनिया में ऐसे देश थे जिसके ऊपर कर्जे का एक रुपया नहीं था। फिर उन्नीस सौ बावन में हमारी सरकार ने विदेशी कर्ज लेना शुरू कर दिया। कर्ज लेना शुरू कर दिया तो कर्ज देने वालों ने अपनी शर्तें हमारे ऊपर लगाना शुरू कर दिया। आप किसी से भी कर्ज लेंगे तो फोकट में तो नहीं देगा वो। आप बैंक से कर्ज मांगने जाते हैं ना तो बैंक अपनी शर्त बताता है कि नहीं? ऐसे ही हमने विश्व बैंक से कर्ज मांगा, विश्व बैंक ने अपनी शर्त बताना शुरू किया। और उनकी शर्तें क्या थी? उनकी शर्तें ये थी कि जिस मुद्रा में भारत हमसे कर्ज लेगा, उसकी कीमत बढ़नी चाहिए। मतलब भारत कर्ज लेगा अगर डॉलर में तो डॉलर की कीमत बढ़नी चाहिए। भारत कर्ज लेगा अगर स्टर्लिंग पाउंड में तो स्टर्लिंग पाउंड की कीमत बढ़नी चाहिए। भारत अगर कर्ज लेगा फ्रेंच में, फ्रैंक में, फ्रांस की करेंसी फ्रैंक तो उसकी कीमत। तो जो भी विदेशी मुद्राओं में हमने कर्ज लेना शुरू किया, उन मुद्राओं की कीमत बढ़ती गई और उस कीमत को बढ़ाने के लिए भारत की सरकार ने अपने रुपए की कीमत को गिराना शुरू कर दिया।
उन्नीस सौ बावन में रुपए की कीमत गिरी। उन्नीस सौ सैंतालीस पंद्रह अगस्त को एक रुपया एक डॉलर के बराबर था। एक रुपया एक स्टर्लिंग पाउंड के बराबर था। एक रुपया एक फ्रेंच फ्रैंक के बराबर था। लेकिन उन्नीस सौ बावन आते आते सात रुपया डॉलर हो गया। फिर हमने दोबारा उन्नीस सौ सत्तावन में कर्ज लिया, फिर उन्नीस सौ बासठ में लिया, फिर उन्नीस सौ सड़सठ में लिया, फिर 1972 में लिया, फिर 1977 में लिया, फिर 1982 में लिया और 1982 के बाद हर साल कर्ज लेना शुरू कर दिया। पहले पाँच पाँच साल में एक बार कर्ज लेते थे, फिर 1982 के बाद हर साल उन्नीस सौ तिरासी, उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ पिचासी हर साल कर्ज लेना शुरू किया। और कई कई प्रधानमंत्री तो ऐसे आए महानुभाव इस देश में जिन्होंने पुराने कर्जे का ब्याज देने के लिए नया कर्ज ले लिया। ऐसे भी प्रधानमंत्री आए। उन्होंने कर्जों के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। परिणाम क्या हुआ? कर्ज बढ़ता गया। और उन्नीस सौ इक्यानवे से इस देश में एक नीति चल पड़ी जिसका नाम आप जानते हैं उदारीकरण। अंग्रेजी में कहते हैं उसको लिबरलाइजेशन, हिंदी में उदारीकरण। फिर एक नीति है वैश्वीकरण, ग्लोबलाइजेशन। मैंने इस नीति का नाम बदल के रखा है उधारीकरण। कर्ज लेना, उधार लेना, कर्ज लेना, उधार लेना, कर्ज लेना, उधार लेना। जितने प्रधानमंत्री आए सबने अंधाधुंध कर्ज लिया। तो बढ़ते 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 अब कर्ज बहुत अधिक हो गया। और इन सरकारों ने क्या किया? विदेशी कर्ज लिया, देश के अंदर से भी कर्ज लिया, दोनों तरफ़ से कर्ज ले लेके ले लेके ले लेके विकास करने की नींव डाल दी। सबसे खराब काम हुआ कर्ज लेकर विकास करना। हमारे भारत की परंपरा क्या है? जितनी लंबी चादर उतने लंबे पांव। ये भारत की परंपरा है। अगर हमारे पास कम पैसे हैं तो कम पैसे में ही काम चलाओ, कर्जा लेके मत आओ, ये भारत की परंपरा। लेकिन सरकारों ने इसका उल्टा कर दिया। उन्होंने कहा कि चादर अगर बड़ी नहीं है तो उधार की चादर ले आओ। तो कर्ज ले लेके देश के ऊपर इस समय लगभग 18 लाख करोड़ रुपए का तो विदेशी कर्ज हो गया, केंद्र सरकार और राज्य सरकारों पर, और लगभग 18 लाख करोड़ का ही देशी कर्ज हो गया। माने इस समय देश 36 लाख करोड़ के कर्जे में दबा हुआ है।
अगर आप हिसाब निकालेंगे तो एक एक हिंदुस्तानी छत्तीस हज़ार रुपए का कर्जदार है। ये स्थिति हो गई। अब इसमें परेशानी क्या आई कि हमने जहाँ विदेशों से कर्ज लिया, अमेरिका से, जापान से, जर्मनी से, फ्रांस से, स्वीडन से, स्विट्जरलैंड से, उन देशों ने हमारे ऊपर शर्तें लगाई। तो पहली शर्त तो मैंने बताई, रुपए की कीमत गिराओ और जिस मुद्रा में कर्ज ले रहे हो उसकी कीमत बढ़ाओ। तो डॉलर की कीमत बढ़ते बढ़ते कहाँ तक आई? एक डॉलर एक रुपया था उन्नीस में, अब हो गया है पचास रुपया एक डॉलर। माने रुपए की कीमत पचास गुनी कम हो गई। उन्नीस में एक रुपया एक स्टर्लिंग पाउंड था, अब हो गया है अस्सी रुपया एक स्टर्लिंग पाउंड। एक करेंसी आई है दुनिया में जिसका नाम है यूरो डॉलर। एक यूरो डॉलर छप्पन रुपया हो गया। हर एक दुनिया की करेंसी की तुलना में भारत के रुपए की कीमत गिर गई। हमारे ऊपर शर्त लगी तो हमने वो शर्त मानी। दूसरी शर्त हमारे ऊपर क्या आ गई कि जो जो देश से हम कर्ज लेंगे, उन्हीं देशों की कंपनियों को भारत में व्यापार करने के लिए बुलाना पड़ेगा। अगर हम अमेरिका से कर्ज लेंगे तो अमेरिका की कंपनियाँ भारत में आएँगी, व्यापार करेंगी, उनको लाइसेंस देना ही पड़ेगा। अगर जापान से कर्ज लेंगे तो जापान की कंपनियाँ आएँगी, उनको लाइसेंस देना पड़ेगा। जर्मनी से कर्ज लेंगे तो वहाँ की कंपनियाँ आएँगी, उनको लाइसेंस देना पड़ेगा। तो भारत की सरकार ने 24 देशों से कर्ज ले रखा है तो 24 देशों की 5000 कंपनियाँ घुस गई हमारे देश में धंधा करने के लिए। अब दुख और तकलीफ़ की बात क्या है कि हमने एक ईस्ट इंडिया कंपनी को 100 साल की मेहनत करके मार के भगाया था और उसको भगाने में लाखों शहीदों की कुर्बानी देनी पड़ी थी। करोड़ों हिंदुस्तानियों को अपनी माँ बहन बेटियों का बेइज्जती सहन करना पड़ा था एक कंपनी को भगाने में। लेकिन अब आज़ादी के बाद ऐसे चक्कर में देश फंस गया कि पाँच हज़ार से ज़्यादा विदेशी कंपनियाँ फिर आ गई। अब इन कंपनियों के आने से फिर नुकसान हो रहा है। पहले ईस्ट इंडिया कंपनी आई, वो माल बेच के मुनाफा कमाती थी। ऐसे ये पाँच हज़ार कंपनियाँ माल बेच के मुनाफा कमाती। और नुकसान दोहरा हो रहा है। हमारा एक नुकसान तो ये हो रहा, रुपए की कीमत जैसे जैसे गिर रही है ना, बहुत नुकसान होता है इससे देश को। आप समझते हैं कैसे नुकसान होता है? उन्नीस में अगर हम एक रुपए का माल अमेरिका को बेचते थे तो हमको एक डॉलर मिलता था। अब 2009 में हमको पचास रुपए का माल बेचना पड़ता है, तब एक डॉलर मिलता है। माने माल हमारा पचास गुना ज़्यादा जाता है, डॉलर हमारे पास एक ही आता है। सोचो कितना बड़ा नुकसान है देश का।
एक उदाहरण से समझाता हूँ, ये आप सबको समझाइएगा, रुपए की कीमत जब गिरती है तो नुकसान क्या होता है। हम हिंदुस्तान से कच्चा लोहा बेचते हैं दूसरे देशों को। तो जब हम आज़ाद हुए ना, हमने कच्चा लोहा पहली बार जब बेचा दूसरे देशों को तो उसकी कीमत थी सात रुपया किलो आयरन ओर। अब क्या हुआ? रुपए की कीमत गिरती गई गिरती गई गिरती गई। तो वही कच्चा लोहा अब हम दुनिया के देशों को बेचते हैं तो उसकी कीमत है पंद्रह पैसा किलो। हमारा जो माल दुनिया में बिकता था ना सात रुपए किलो, अब बिकता है पंद्रह पैसा किलो। आप सोचो एक किलो कच्चा लोहा बेचने पर छह रुपए पिचासी पैसे का नुकसान होता है। और एक साल में कर्नाटक राज्य अकेला दो करोड़ मीट्रिक टन कच्चा लोहा बेचता है, चौदह हज़ार करोड़ रुपए का नुकसान होता है। फिर महाराष्ट्र राज्य बेचता है, उसको नुकसान होता है। फिर झारखंड बेचता है, उसको नुकसान होता है। फिर उड़ीसा बेचता है तो हिंदुस्तान को हर साल साठ से सत्तर हज़ार करोड़ का नुकसान तो कच्चा लोहा बेचने से हो रहा है, क्योंकि रुपए की कीमत कम है, डॉलर की कीमत ज़्यादा है। और एक उदाहरण से समझाता हूँ, आप इसको ऐसे समझ लो, अगर आप बासमती चावल खाना चाहो अपने घर में तो क्या भाव मिलेगा? पचास रुपए किलो मिलेगा। जो चावल आप खाओगे पचास रुपए किलो, रुपए की कीमत कम होने से वो चावल दुनिया के देशों को बेचा जाएगा एक रुपए किलो। जो चीज़ आपको मिलेगी पचास रुपए किलो, दूसरे देश उसको खरीदेंगे हमसे एक रुपए किलो। ये है नुकसान। हिंदुस्तान में आम होता है ना, सबसे अच्छी क्वालिटी का आम है अल्फेंजो। सुना है? महाराष्ट्र वाले जानते होंगे। और एक है रत्नागिरी, एक है हापुस, एक है केसर, गुजरात में जो होता है काफ़ी। तो ये सबसे अच्छी क्वालिटी के आम है। इनको छूना तो दूर की बात है, देखना हो तो कीमत सुन के कंपकपी आ जाती है। बारह आम पाँच सौ रुपए का है, पाँच सौ रुपए डजन का। तो आप खरीदोगे तो आपको वो आम मिल रहा है पाँच सौ रुपए में बारह। वही आम हिंदुस्तान से एक्सपोर्ट हो रहा है चालीस पचास रुपए में बारह, क्योंकि रुपए की कीमत कम है, डॉलर की कीमत ज़्यादा है। आप बादाम, काजू, किशमिश, मुनक्का खरीद के खाते हो ना तीन सौ चार सौ रुपए किलो, ये चीज़ें विदेशों को एक्सपोर्ट हो जाती हैं साठ सत्तर रुपए किलो। कारण रुपए की कीमत कम है, डॉलर की कीमत तो होता क्या है, हमारी हर चीज़ दूसरे देश में सस्ती बिकती है, और इसका उल्टा क्या होता है? दूसरे देशों से हम कुछ भी खरीदें तो वो महँगा पड़ता है, बहुत महँगा पड़ता है। डीजल खरीदें, पेट्रोल खरीदें, केरोसिन खरीदें, एलपीजी खरीदें, ये बहुत महँगा पड़ता है। तो जो बेच रहे हैं वो पचास गुना सस्ता है, जो खरीद रहे हैं वो पचास गुना महँगा है। अगर दोनों को एक साथ जोड़ दो तो सौ गुने का नुकसान पूरे देश को हो रहा है, लाखों करोड़ों रुपए का नुकसान हो रहा है। और दूसरा नुकसान क्या हो रहा है? जिन जिन देशों से हमने कर्ज लिया उन उन देशों की कंपनियाँ आ गई व्यापार करने के लिए। अमेरिका से कर्ज लिया तो अमेरिका की कंपनियाँ आ गई, Pepsi Cola, Coca Cola, Colgate Palmolive, Procter and Gamble, Reckitt and Colman, Johnson and Johnson आदि आदि कंपनियाँ आ गई। ब्रिटेन से कर्ज लिया तो वहाँ की आ गई, जर्मनी से लिया तो वहाँ की आ गई। इन देशों की कंपनियों ने ऐसा व्यापार फैलाया है पूरे देश में, लाखों करोड़ों लूट के ले जा रहे। कैसी लूट कर रही हैं ये कंपनियाँ, कुछ नाम लेके बताता हूँ। हमारे देश में एक कंपनी है कनाडा की, उसका नाम है बाटा। सुना है बाटा? जूता बेचती है। ये अमेरिका की, कनाडा की कंपनी है, भारत की नहीं। नाम लिखा हुआ है बाटा इंडिया लिमिटेड, तो आपको भ्रम हो जाएगा कि ये इंडिया की कंपनी है। नहीं, वो कनाडा की कंपनी, जूते बेचती है। जूते कैसे बेचती है? वो जूते बनवाते हैं, बनाते नहीं है। बाटा की फैक्ट्रियाँ नहीं है इस देश में जूते बनाने की। फैक्ट्रियाँ तो हमारे अपने देश की हैं जूते बनाने की, आगरा में, कानपुर में, कलकत्ते में। देखिए, आगरा तो जूते की सबसे बड़ी मंडी है, कानपुर जूते चप्पल की सबसे बड़ी। तो जूते तो अपने ही लोग बनाते हैं, ये बाटा कंपनी उनसे खरीद लेती है सौ रुपए में, डेढ़ सौ रुपए में। और ये कंपनी क्या करती है, उस पर मोहर लगाती है, छह सौ निन्यानवे रुपए पंचानवे पैसे, सात सौ निन्यानवे रुपए पंचानवे पैसे, नौ सौ निन्यानवे रुपए पंचानवे पैसे। आप कभी खरीदने जाओगे तो आपको लगेगा बड़े ईमानदार हैं, ये तो पंचानवे पैसे लेते हैं, पूरा एक रुपया भी नहीं ले रहे। और इतने बेईमान हैं, सौ रुपए का जूता उस पर मोहर लग गई छह सौ निन्यानवे रुपए पंचानवे पैसे। तो लूट कितनी हो गई? जूता तो सौ रुपए का है और बेच दिया उन्होंने छह सौ निन्यानवे पंचानवे का, माने सात सौ रुपए में छह सौ रुपए लूट लिया एक जोड़े जूते पे। तो चप्पल बेचते हैं, जूते बेचते हैं। और ये कंपनी सत्तर लाख रुपए से इसने व्यापार शुरू किया था हिंदुस्तान में, मात्र सत्तर लाख रुपए से। और आज ये कंपनी करोड़ों करोड़ों रुपए लूट रही है इस देश में, करोड़ों। एक साल की बैलेंस शीट ही इनकी बताती है 280 करोड़ रुपए नेट प्रॉफिट की।
ऐसे लूटते हैं। ऐसे ही हमारे देश में एक कंपनी है, यूनी, यूनिलीवर। इसने नाम बदल दिया, हिंदुस्तान लीवर रख लिया। ये बहुत बेईमान कंपनी है। जिस देश में जाती है, उसी देश का नाम अपने साथ लगा लेती है। भारत में इसका नाम है हिंदुस्तान लीवर, पाकिस्तान में उसका नाम है पाकिस्तान लीवर, इंडोनेशिया में उसका नाम है इंडोनेशिया लीवर। ये मूलतः ब्रिटेन और हॉलैंड के व्यापारियों की कंपनी। भारत में घुस गई, धंधा शुरू किया और इस कंपनी ने धंधा शुरू किया मात्र 24 लाख रुपए से, मात्र 24 लाख रुपए से। और आज ये कंपनी एक साल में 2000 करोड़ रुपए लूट कर ले जा रही है। 2000 करोड़ एक साल, 24 लाख से धंधा शुरू। ऐसे ही एक अमेरिका की कंपनी है हमारे देश में, उसका नाम है कॉलगेट पामोलिव। जानते हैं आप, टूथपेस्ट बेचती है। उसने हिंदुस्तान में 15 लाख रुपए से धंधा शुरू किया, मात्र 15 लाख से, और आज लगभग 300 करोड़ रुपए के आसपास वो लूट के ले जा रहे हैं। और ऐसे ही मैं बताता जाऊँ तो 5000 कंपनियाँ हैं, दो चार मैंने आपको बताया। बहुत जल्दी इस विषय पर एक पुस्तक छप रही है जो आपको मिलेगी, उसमें सारा डिटेल है। तो ऐसी ये सारी कंपनियाँ हिंदुस्तान में थोड़ी थोड़ी पूंजी से धंधा शुरू करके हजारों करोड़ रुपए कमा रहे हैं। एक साल में हिंदुस्तान से ये सारी कंपनियाँ जो 5000 हैं, कोई जूता बेच रही है, कोई साबुन बेच रही है, कोई मंजन बेच रही है, जैसे कॉलगेट पामोलिव टूथपेस्ट और टूथ पाउडर बेचती है, बाटा जूता बेचती है, Hindustan Lever, Lux Lifebuoy, Liril Rexona ये साबुन बेचती है, नहाने का, कपड़ा धोने का। ऐसे ही जॉनसन एंड जॉनसन है, वो कुछ दवाएँ बेचती है, पार्क डेविस है, वो दवाएँ बेचती है। तो दवाएँ बेचने वाली, कॉस्मेटिक्स बेचने वाली, टॉयलेटरीज के आइटम बेचने वाली 5000 से ज्यादा कंपनियाँ हैं और एक साल में इस देश का दो लाख बत्तीस हजार करोड़ रुपए लूटती हैं कुल मिला के, दो लाख बत्तीस हजार करोड़। मुझे तकलीफ इस बात की है कि पहले अंग्रेज हमको लूटते थे तो डकैती करते थे, घर में घुसते थे, मारामारी करते थे, बंदूक चलाते थे, तलवार चलाते थे और लूट के ले जाते थे। अब ये कंपनियाँ दूसरे तरह की डकैती करती, ये बंदूक नहीं चलाती, तलवार नहीं चलाती, ये आपका दिमाग खराब करके लूट के ले जाती है और हम खुशी से लुटवाते हैं इनसे अपने आप। पहले मजबूरी में लुटते थे, अब मजे में लुट रहे हैं। कैसे? इन कंपनियों ने हिंदुस्तानियों की एक कमजोरी पकड़ ली है। हमारी एक बड़ी भारी कमजोरी है, वो पता है कमजोरी क्या है? अगर कोई हमको बार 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 झूठ बोलता रहे, बोलता रहे, बोलता रहे, हम थोड़े दिन में उसको सच मानने लगते।
ये हमारी बहुत बड़ी कमज़ोरी। ये विदेशी कंपनी वाले क्या करते हैं? टीवी पे विज्ञापन दिखाते हैं। सवेरे से शाम तक विज्ञापन दिखाते हैं। एक बार, दो बार, दस बार, बीस बार, पचास बार, सौ बार, दो सौ बार, हज़ार बार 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 बार। और आप देख देख के, देख देख के इतने पागल हो जाते हैं कि चुपचाप वो चीज़ खरीद के ले आते हैं, बिना सोचे समझे। और विज्ञापन कैसे आता है? आप टीवी का चैनल खोलो तो सबसे पहले विज्ञापन देखना पड़ेगा। कोई भी चैनल खोल लो। आपको अगर समाचार देखना है, आज तक खोल लो, स्टार न्यूज़ खोल लो, जी न्यूज़ खोल लो, कोई भी न्यूज़ खोल लो। होता क्या है? न्यूज़ आती है दो मिनट, विज्ञापन आता है तीन मिनट। दो मिनट न्यूज़, तीन मिनट विज्ञापन, दो मिनट न्यूज़, तीन मिनट विज्ञापन, दो मिनट न्यूज़, तीन मिनट विज्ञापन, दो मिनट न्यूज़, तीन मिनट। अब होता अंत में पता है क्या है? न्यूज़ तो भूल जाती है, विज्ञापन याद हो जाता है। क्योंकि न्यूज़ तो बदलती रहती है ना, हर दो घंटे, तीन घंटे में तो वो तो भूल गए। विज्ञापन सबको याद हो गया, परमानेंट याद हो गया। मैं बहुत लोगों से पूछता रहता हूँ जो रोज न्यूज़ देखते हैं कि भाई कल क्या समाचार देखा, तो कहते हैं याद नहीं। फिर उनसे पूछो विज्ञापन क्या देखा, तो वो याद है। ठंडा मतलब कोका कोला तुरंत याद आ जाता है विज्ञापन, क्योंकि दिमाग में घुस गया बार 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 बार। तो हम हिंदुस्तानी क्या करते हैं, इनका विज्ञापन देख देख के देख देख के माल खरीद लेते और विज्ञापन इस तरह से बनाते हैं जिसमें लोगों का विवेक शून्य हो जाता है। एक विज्ञापन है, विदेशी कंपनी है, लाइफ बॉय साबुन बेचती है। क्या विज्ञापन आता है? लाइफ बॉय है जहाँ। अच्छा, अब आप सोचो कि लाइफ बॉय है जहाँ तंदुरुस्ती है वहाँ, इसका माने तंदुरुस्ती लाइफ बॉय से आ रही है, तो रोटी पानी क्यों कर रहे हो भाई, खाना क्यों खा रहे हो? लाइफ बॉय लगाओ, रगड़ रगड़ के नहाओ, तंदुरुस्ती आती रहेगी। और आप बताओ, तंदुरुस्ती का साबुन लाइफ बॉय हो सकता है? तंदुरुस्ती का आधार दूध हो सकता है, दही हो सकता है, सब्ज़ियाँ हो सकती हैं, चावल हो सकता है, आटा हो सकता है, गेहूँ हो सकता है। लाइफ बॉय कब से हुआ? अब अकल की बात तो यही है ना, साबुन तंदुरुस्ती का आधार नहीं होता, लेकिन हम ज़बरदस्ती लाइफ बॉय खरीदते हैं। एक जमाना था कि कोई लाइफ बॉय नहीं खरीदता था, आज इस कंपनी का सात करोड़ लाइफ बॉय साल में बिक जाता। और लोग रगड़ रगड़ के नहाते हैं इस उम्मीद में कि आज तंदुरुस्त हो जाएँगे, कल हो जाएँगे, परसों हो जाएँगे, बीस दिन बाद हो जाएँगे। और कैसे मूर्ख बनाती है ये कंपनी, वो विज्ञापन में कहते हैं लाइफ बॉय मैल में छुपे कीटाणुओं को धो डालता है। मैल को नहीं धोता, मैल में छुपे हुए कीटाणुओं को धोता है। और कीटाणुओं को मारता नहीं है, धोता है।
सुना है ना ध्यान से? लाइफ बॉय मैल में छुपे कीटाणुओं को धो डालता है। तो मारता नहीं है, धोता है। इसका माने कीटाणुओं को धो पहुंचकर और तंदुरुस्त बना देता है आप। अब ये मूर्खता है कि नहीं? इस मूर्खता में सारा देश परेशान। और सारा देश क्या परेशान है? लाइफ बॉय खरीद रहे हैं, पैसे हिंदुस्तान लीवर विदेशी कंपनी को दे रहे हैं। और कितने पैसे दे रहे हैं? लाइफ बॉय आता है दस रुपए का कभी कभी आता है बारह रुपए का। लाइफ बॉय दुनिया का सबसे घटिया साबुन है, आपको मालूम है? आप पूछोगे कैसे? दुनिया में तीन तरह के साबुन होते हैं। एक होते हैं बाथ सोप। बाथ सोप का माने नहाने का साबुन, स्नान करने का साबुन। एक होते हैं टॉयलेट सोप। टॉयलेट सोप माने हाथ धोने का साबुन। संडास घर में से निकले तो हाथ धोने का साबुन टॉयलेट सोप। और एक होता है कार्बोलिक सोप। कार्बोलिक सोप का माने है जानवरों को नहलाने का साबुन। लाइफ बॉय कार्बोलिक सोप है। ये वो खुद कहते हैं, कंपनी वाले कहते हैं, मैं नहीं कहता। कंपनी डिक्लेयर करती है कि ये बाथ सोप नहीं है, टॉयलेट सोप नहीं है, ये कार्बोलिक सोप है। और यूरोप के देश में लाइफ बॉय से कुत्ते नहाते हैं, बिल्लियाँ नहाती हैं, गधे नहाते हैं। और उस लाइफ बॉय से हिंदुस्तान के सात करोड़ लोग रगड़ रगड़ के नहाते हैं। ऐसा दिमाग खराब हमारा हुआ ये विज्ञापन दे। और ये जो कार्बोलिक सोप है ना, ये बनता कैसे है, इसको भी जान लो। बाथ सोप बनाते हैं, ये हिंदुस्तान लीवर का बाथ सोप है, जैसे लक्स, जैसे लिरिल, जैसे रेक्सोना, इसी का एक साबुन है पियर्स, तो वो सब बाथ सोप है। उसको बनाने के बाद ये कुछ और साबुन बनाते हैं, जैसे रिन, उसी का है, जैसे सर्फ। तो कपड़ा धोने का साबुन बनाया, नहाने का साबुन बनाया, उन दोनों को बनाने के बाद जो कचरा बच गया उससे कार्बोलिक सोप बनाया, लाइफ बॉय। और वो सबसे ज़्यादा बिकता है इस देश में। जो सबसे घटिया साबुन है वो सबसे ज़्यादा बिकता है। इसके घटिया होने का प्रमाण क्या है? साबुन में केमिकल जितना ज़्यादा, साबुन उतना ही घटिया। और केमिकल उसमें जो सबसे खराब केमिकल है, जो आपकी त्वचा को खराब करता है, मैं आपको उसका प्रमाण देता हूँ। आप लाइफ बॉय से नहाइए, नहाने के बाद जब शरीर सूख जाए ना, तो नाखून से ऐसे लाइन खींचिए, सफ़ेद रंग की लाइन खींच जाएगी।
कैसे खिंची? लाइफ बॉय के केमिकल कचरे ने आपकी त्वचा के तेल को पूरी तरह से सुखा दिया तो त्वचा एकदम रूखी और सूखी हो गई। और जिनकी त्वचा रूखी और सूखी होती है और बार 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 आप उस पर साबुन रगड़ेंगे तो एक दिन आपको एक्जिमा होने ही वाला है, सोराइसिस होने ही वाला है, चमड़े के रोग होने ही वाले हैं आपको। तो लाइफ बॉय लगा लगा के त्वचा को रूखा बना रहे हैं, फिर चमड़े के रोग आ रहे हैं, चमड़े के रोग आ रहे हैं तो फिर उनको ठीक करने के लिए डॉक्टरों के पास जा रहे हैं, फिर उनकी दवाएँ खा रहे हैं, फिर उन दवाओं से शरीर पर साइड इफ़ेक्ट आ रहा है, फिर उसके लिए इलाज करा रहे हैं। क्या घन चक्कर में फंस गए हम। और मैंने इस कंपनी की बैलेंस शीट में से एक दिन हिसाब निकाला, एक लाइफ बॉय बनाने में इस कंपनी का मुश्किल से दो रुपया खर्च होता है और उसको ये दस बारह रुपए में बेच लेती है। मुनाफा इस कंपनी का सैकड़ों नहीं, हज़ारों प्रतिशत में। ऐसे ये काम करते। इस कंपनी का एक साबुन है ना, पियर्स, वो तो पच्चीस तीस रुपए का है। छह सवा छह रुपए में बनता है, पच्चीस तीस में ये कंपनी बेच लेती है उसको। इस कंपनी का एक वॉशिंग पाउडर है ना, उन्नीस बीस रुपए किलो में बनता है और उसको ये कंपनी डेढ़ सौ रुपए किलो तक बेच लेती है वॉशिंग पाउडर। ऐसे लूट रही है ये कंपनी। और हर साल मैंने बताया ना, दो हज़ार करोड़ रुपए जा रहे हैं आपके मेरे खून पसीने की कमाई के। तो क्या करना चाहिए? तो वही करना चाहिए जो कभी लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ने किया था। वही करना चाहिए जो लाला लाजपत राय ने किया था। वही करना चाहिए जो विपिन चंद्र पाल ने किया था। इसलिए परम पूजनीय स्वामी रामदेव जी ने कहा कि इन कंपनियों की लूट को अगर बंद करना है तो एक ही हथियार अपने पास है, बहिष्कार करो और इनका बनाया हुआ माल खरीदना बंद करो। करेंगे ना? तो आज के बाद भारत स्वाभिमान का कोई भी सेनानी, आज के बाद भारत स्वाभिमान का कोई भी कार्यकर्ता, आज के बाद भारत स्वाभिमान का कोई भी सहयोगी, कोई भी समर्थक हिंदुस्तान लीवर कंपनी का एक भी सामान नहीं खरीदेगा, यही हमारा संकल्प है। अब आप बोलेंगे, पता कैसे चलेगा हिंदुस्तान लीवर का कौन कौन सा सामान है? वो अपनी पुस्तक है ना, जीवन दर्शन, उसमें पीछे पूरी सूची छपी है। लक्स, हाँ आपके पास है। Lux, Lifebuoy, Liril, Rexona, Pears, Camay, Palmolive, Dove, ये सब विदेशी साबुन है, खरीदना नहीं है इनको, पूरा बहिष्कार करना।
अब आप बोलेंगे, फिर करना क्या है? देशी साबुन खरीदो। देशी साबुन सब जगह मिलते हैं। अपने पतंजलि योगपीठ का भी बनता है अब तो देशी साबुन, वो आपको मिल जाएगा स्वदेशी साबुन। आपके गांव-गांव, शहर-शहर में बहुत सारे स्वदेशी साबुन हैं, उनको आप खरीद सकते हैं। सूची में सबका नाम दिया है। निरमा है, नीमा है, मैसूर संदल है, चंद्रिका है, मेडिमिक्स है, कुटीर है, बहुत सारे स्वदेशी साबुन है। अपना पतंजलि योगपीठ का साबुन है, कांति नाम है उसका, तेजस नाम है उसका, तो अपने हैं और अपने गाँव में भी हैं। तो सारे स्वदेशी साबुन उपलब्ध हैं, आप उनको खरीदो। और मेरी बात मानो तो और एक कदम आगे बढ़ो, बिना साबुन के ही नहाओ, साबुन लगाने की जरूरत ही नहीं। आप बोलोगे कैसे नहाएँ? जब स्नान करते हो ना तो शरीर को खूब अच्छे से रगड़ लो, मैल सब निकल जाता, पानी से नहा लो। और एक तरीका है, तौलिया होती है ना, तौलिया गीला करके उससे रगड़ लो, पानी से नहा लो, साबुन की जरूरत नहीं। और एक अच्छा तरीका है, थोड़ा बेसन ले लो, बेसन चने का आटा, उसमें दूध मिला लो, उसका पेस्ट बना लो, उसको रगड़ के नहा लो, साबुन की जरूरत नहीं। एक बहुत अच्छी मुल्तानी मिट्टी आती है, गांव-गांव मिलती है। मुल्तानी मिट्टी को पानी में भिगो दो, सवेरे तक नरम हो जाएगी, रगड़ के नहा लो, साबुन की जरूरत नहीं। नहीं तो दूध से नहा लो। अच्छा ये बताओ, हम जब किसी बड़े बुजुर्ग के पांव छूते हैं तो वो क्या कहते हैं? दूधो नहाओ तो, तो आशीर्वाद देते हैं कि नहीं? कभी किसी ने ये कहा दूधो नहाओ या लाइफ बॉय लगाओ पूतो फलो, लक्स लगाओ पुत्रियाँ फलो? नहीं कहा ना। सब बोलते हैं दूधो नहाओ पूतो फलो, तो दूध से नहाओ, बुजुर्गों की इतनी तो मानो। तो आप बोलोगे जी दूध बड़ा महँगा है, साबुन से सस्ता है। साबुन आता है सौ ग्राम पंद्रह रुपए का, तो एक किलो कितने का हुआ? डेढ़ सौ रुपए का। एक किलो दूध आता है बीस रुपए का, साबुन से सस्ता है। और नहाने में दूध जो है ना, एक चम्मच खर्च होता है। हाँ, एक बार के नहाने में एक ही चम्मच दूध लगता है। मैं तरीका बताता हूं आपको, कल नहा लेना या घर जाके नहा लेना। एक दो चम्मच दूध लेना, बिना गर्म किया हुआ कच्चा दूध लेना, उसको शरीर में लगाना, जैसे तेल लगाते हैं ना, तेल लगा के हल्की हल्की मालिश करना। तो दूध की सबसे बड़ी विशेषता है, जैसे ही लगाओगे तो सारे मैल और गंदगी को बाहर निकाल देता है। आपको मालूम है, बड़े बड़े सुनो, बड़े बड़े जो ब्यूटी पार्लर्स है ना, फाइव स्टार, वहाँ पे लोग जाते हैं मिल्क क्लिनजिंग कराने के लिए। मिल्क क्लिनजिंग समझते हैं? दूध से चेहरे की सफाई करवाना। अगर वो दूध से चेहरे को साफ करा सकते हैं तो आप दूध से शरीर साफ क्यों नहीं कर सकते? बस अंतर इतना है कि फाइव स्टार ब्यूटी पार्लर में मिल्क क्लिनजिंग पांच सौ रुपए में होती है। मैं फोकट में बता रहा हूं आपको।
नहा के देखो दूध से, थोड़ा दो चम्मच दूध ले लो, मैं बहुत बार नहाता हूँ, दो चम्मच दूध ले लो, लगा लो तेल की तरह से तो सारा मैल गंदगी निकल जाएगा। फिर पानी से डाल दो तो सारा मैल और गंदगी आपकी आँखों से जाता हुआ दिखाई देगा। आप देख लो, गंदगी निकालने के लिए स्नान किया जाता है, और गंदगी निकालने की सबसे ज़्यादा ताकत दुनिया में अगर किसी एक चीज़ में है तो वो दूध है। इसलिए हमारे देश में दूध से नहाया जाता और दूध से नहलाया जाता है। तो आप भी नहाओ। अब इसका फ़ायदा क्या होगा? साबुन विदेशी नहीं बिकेंगे, और या नहाना है तो देशी साबुन से नहाओ तो पैसा देश के बाहर नहीं जाएगा। मैंने हिसाब निकाला था कि सब लोग साबुन लगाना बंद करें और उतने रुपए से दूध खरीद के नहाना शुरू करें तो करोड़ों किसानों को फ़ायदा होने लगेगा, दूध की बिक्री बढ़ जाएगी। अब दूध की बिक्री बढ़ेगी तो दूध की मांग बढ़ेगी, दूध की मांग बढ़ेगी तो ज़्यादा गाय पालनी पड़ेगी, ज़्यादा भैंस रखनी पड़ेगी, ज़्यादा गाय भैंस पालेंगे तो पशुधन बढ़ेगा, पशुधन बढ़ेगा तो उनका गोबर ज़्यादा मिलेगा, गोबर ज़्यादा मिलेगा तो खाद ज़्यादा बनेगी, खाद ज़्यादा बनेगी तो खेतों में पड़ेगी, और खेतों में पड़ेगी तो सोना उपजेगा। तो बात समझ में आई? आप नहाओ दूध से, घर वालों को नहलाओ दूध से। अब तक तो दूध पीने की बात थी, अब दूध से नहाना है, और नहीं तो साबुन ही लगाना है। तो मैंने आपसे कहा देशी साबुन उपयोग करो। हमें हिंदुस्तान लीवर का 2000 करोड़ रुपए का सालाना का जो बाज़ार है मुनाफे का, इसको पूरी तरह से खत्म कर देना है, ध्वस्त कर देना है, समाप्त कर देना। भारत स्वाभिमान के कार्यकर्ता सैनिक गांव-गांव जाकर जब ये कहानी सुना देंगे तो कोई आदमी लाइफ बॉय लक्स लिरिल नहीं खरीदेगा। हिंदुस्तान लीवर का पूरा मुनाफा शून्य हो जाएगा और ये कंपनी बोरिया बिस्तर उठा के अपने आप भाग जाएगी। इसके लिए कोई दूसरा आंदोलन नहीं करना। ऐसे ही दूसरी बात है कि हिंदुस्तान लीवर जैसी ही एक बहुत खराब विदेशी कंपनी है जिसका नाम है कॉलगेट पामोलिव। ये अमेरिका की है, ये टूथपेस्ट बेच रही है, कॉलगेट का टूथपेस्ट इसी का है। अब ये टूथपेस्ट बिकता है सत्ताईस तीस रुपए का सौ ग्राम। अब तीस रुपए का सौ ग्राम तो समझ लो तीन सौ रुपए किलो, हिसाब जोड़ो, तीन सौ रुपए किलो, और तीन सौ रुपए तो काजू बादाम बिकता है इस देश में, उनका टूथपेस्ट तीन सौ रुपए किलो बिकता है। बादाम का क्या भाव है?
अरे वो तो बहुत अच्छी क्वालिटी है महाराज, कम क्वालिटी का ले लो तो तीन सौ रुपए किलो मारा मारा फिर रहा है। तो बादाम मिलता है तीन सौ रुपए किलो और यहाँ टूथपेस्ट मिल रहा है तीन सौ रुपए किलो। और पढ़े लिखे मूर्ख लोग क्या कर रहे हैं, तीन सौ रुपए किलो का पेस्ट दांतों में रगड़ के थूक रहे हैं वॉश बेसिन में और कहते हैं हम बड़े स्मार्ट हैं। तीन सौ रुपए किलो की चीज़ थूक रहे हैं। डेढ़ सौ, दो सौ रुपए किलो का देसी घी रोटी पे लगा के खा रहे हैं। तीन सौ रुपए किलो का पेस्ट थूक रहे हैं वॉश बेसिन में और कहते हैं हम बड़े स्मार्ट हैं। तो मैं उनसे कहता हूँ और स्मार्ट बनो भाई। तो कहते हैं क्या करें? मैं कहता हूँ ये तीन सौ रुपए किलो का पेस्ट थूकते क्यों हो भाई? रोटी पे लगा लगा के खा लो इसको, क्योंकि घी से महँगा। आप ये मूर्खता मत करना। ये तीन सौ रुपए किलो का पेस्ट मुँह में क्यों लगाना? बंद करो इसको, खत्म करो। कॉलगेट, क्लोजअप, पेप्सोडेंट, सिबाका, फॉरेन, हज़ारों करोड़ रुपए देश का नुकसान है। तो आप बोलोगे फिर दांत कैसे साफ़ करें? दांत साफ़ करने के लिए स्वदेशी टूथपेस्ट है कि नहीं? अपना दंत कांति है पतंजलि योग पीठ का तो, और नहीं तो दंतमंजन है, दिव्य दंतमंजन है, और नहीं तो और स्थानीय दंतमंजन है, लाल दंतमंजन, काला दंतमंजन, ये दंतमंजन, वो बीसियों तरह के दंतमंजन गांव-गांव में है। और उससे भी अच्छी नीम की दातून है, tax free, cost free, side effect नहीं है, एक्सपायरी डेट कुछ भी नहीं है। है क्या? जिस गाँव में है वहीं तोड़ के कर लो, बबूल की कर लो, कीकर की कर लो, आम की दातुन होती है, पाकड़ की दातुन होती है, अमरूद की दातुन होती है, बारह तरह के वृक्षों से दातुन होती है, तो दातुन कर लो, दंतमंजन कर लो, अपना दंत कांति कर लो। ये विदेशी पेस्ट, कॉलगेट, क्लोजअप सब बंद, हज़ारों करोड़ रुपए बचाना देश का। उससे दांत अच्छे भी रहेंगे, स्वस्थ भी रहेंगे। आपको मालूम है दांत साफ़ करने के पीछे दो उद्देश्य हैं। एक तो दांतों में जो अन्न कण फंसे हैं ना, ये निकल जाएँ। दूसरा मसूड़ों की मालिश हो। मसूड़ों की मालिश होती है तो मसूड़ों में खून का प्रवाह तेज होता है, और खून का प्रवाह तेज होगा तो मसूड़े मज़बूत होंगे, और मसूड़े मज़बूत हों तभी दांत मज़बूत हो सकते हैं, अन्यथा दांत मज़बूत होने का रास्ता नहीं है। तो मसूड़े मज़बूत करने का तो एक ही तरीका है, उंगली से दांत घिसो तो दंत मंजन करो, तो दंत मंजन से दांत तो साफ़ होंगे, मसूड़े मज़बूत होंगे, टू इन वन है। एक काम करो, दो का फ़ायदा। तो अपना तो दिव्य दंत मंजन सबसे ही अच्छा है, उसका उपयोग करो। और दिव्य दंत मंजन आप खरीद रहे हो तो पैसा भारत स्वाभिमान या पतंजलि योग पीठ में ही आएगा और वो पूरे देश के संपूर्ण स्वदेशी अभियान में लग जाएगा।
आप कॉलगेट क्लोजअप खरीद रहे हो तो पैसा विदेश जाएगा और किसी विदेशी कंपनी को अमीर बनाएगा। तो साबुन नहाने का, कपड़ा धोने का स्वदेशी। और कपड़ा धोने का साबुन मैं विशेष रूप से आपसे कहना चाहता हूँ, जब देशी कपड़ा धोने का साबुन खरीदो ना तो वो साबुन खरीदना जिससे कपड़ा धोने में कम से कम पानी खर्च होता है, क्योंकि पानी की एक एक बूंद कीमती है, आपको मालूम है। अभी हम डिटर्जेंट पाउडर ले आते हैं, वॉशिंग पाउडर ले आते हैं, इसमें कपड़े को धोते ही जाओ, धोते ही जाओ, झाग निकलना बंद ही नहीं होता कभी। और आपको मालूम है झाग निकला हुआ पानी जब हम नाली में डाल देते हैं, नाली से ये पानी कहीं खेतों में पहुँच जाता है, पूरी मिट्टी को खराब करता है, क्योंकि इसमें इतने केमिकल हैं जो मिट्टी को खत्म कर देते। इसलिए कपड़ा धोने के लिए डिटर्जेंट पाउडर, वॉशिंग पाउडर ज़्यादा इस्तेमाल मत करना। कौन सा साबुन इस्तेमाल करना? वो बट्टे वाला साबुन आता है ना, पीला पीला सफ़ेद सफ़ेद ऑयल केक, दिल्ली में खूब बनता है, मेरठ में खूब बनता है, जगह जगह बनता है, वो इस्तेमाल करना, क्योंकि उससे कम से कम पानी में कपड़े धोए जा सकते हैं। और उस वो ऑयल केक में फ़ायदा पता है क्या है? उसमें तेल है। अब तेल वाला पानी जब आप फेंकोगे तो ये पानी खेत में जाएगा, ये कोई नुकसान नहीं करेगा, क्योंकि तेल सरसों में से निकला है या नारियल में से निकला है या सोयाबीन में से निकला, आया तो मिट्टी से ही है ना, तो बायोडिग्रेडेबल है। इसलिए कपड़ा धोने के साबुन को इस्तेमाल करना बट्टे वाला, डिटर्जेंट पाउडर, डिटर्जेंट के कप। और इसी तरह से आप और अपने घर में थोड़ा परिवर्तन लाना, विदेशी जो क्रीम पाउडर लिपस्टिक है, नेल पॉलिश है, कॉस्मेटिक्स है, ये सब निकालो बाहर। Fair and lovely, Clearasil, clear tone, Erasmic, Emami, Pond's, ये सब हटाओ, सब विदेशी। बहुत महँगी है, लूट हो रही है इसमें। फेयर एंड लवली का भाव मालूम है 25 ग्राम है चालीस रुपए, 50 ग्राम अस्सी रुपए, 100 ग्राम एक सौ साठ रुपए, एक किलो सोलह सौ रुपए। अब सोलह सौ रुपए किलो की क्रीम लगाओ मुँह पे, उससे अच्छा चार किलो बादाम खरीद के खाओ। अकल लगाओ ना अपनी। अब सोलह सौ रुपए किलो की क्रीम लगाओ जिससे कुछ नहीं होने वाला, उससे अच्छा चार किलो बादाम खरीद के खाओ। क्योंकि ये फेयर एंड लवली लगा के कोई गोरा नहीं हुआ आज तक। अगर हो जाता तो अफ्रीका वाले क्यों काले हैं? मैंने लगा के देखा था एक भैंस को चार साल फेयर एंड लवली, अभी भी काली की काली ही है। दुनिया में कोई आदमी फेयर एंड लवली लगा के गोरा हुआ नहीं और होने की दूर दूर तक संभावना नहीं, क्योंकि जो आदमी काला और गोरा होता है ना, उसका सिद्धांत ही अलग है। हमारे खून में एक केमिकल होता है, उसका नाम है मेलेनिन। जब मेलेनिन की मात्रा बढ़ जाती है तो शरीर काला पड़ जाता है, जब मेलेनिन की मात्रा कम हो जाती है शरीर गोरा हो जाता है, और जब मेलेनिन की मात्रा ना बढ़ती है ना घटती है, सामान्य रहती है, तो शरीर सांवला होता है। हम सब हिंदुस्तानी सांवले हैं क्योंकि मेलेनिन ना ज्यादा है ना कम है, और आदर्श स्थिति यही होती है।
और ज़्यादा गोरा होने के चक्कर में मत फंसो। मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ। हमारे देश के एक राष्ट्रपति थे, डॉक्टर राधाकृष्णन, सुना? जब वो राष्ट्रपति बनने के बाद पहली बार लंदन गए तो अंग्रेज़ पत्रकारों ने उनको चिढ़ाने के लिए एक सवाल पूछ लिया। सवाल क्या पूछा? डॉक्टर राधाकृष्णन से पूछा गया लंदन प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि आप हिंदुस्तानी लोग काले क्यों होते हैं? राधा कृष्णन जी ने इतना सुंदर जवाब दिया, वो आप सबको देना। उन्होंने कहा, हम हिंदुस्तानी काले नहीं होते, कुछ और होते हैं। तो उसने कहा, क्या होते हैं? तो उन्होंने एक कहानी सुनाई। उन्होंने कहा, भगवान ने रोटी बनाई, भगवान जी ने रोटी बनाई तो रोटी कच्ची रह गई, वो खा के तुम सब अंग्रेज़ पैदा हो गए। भगवान जी ने फिर एक रोटी बनाई और वो जल गई, उसको खा के ये सब अफ्रीकी पैदा हो गए। और फिर भगवान जी ने एक तीसरी रोटी बनाई जो ना कच्ची रही ना जली, बराबर सिकी, उसको खाकर हम हिंदुस्तानी पैदा हुए। तो हम काले नहीं है, सांवले हैं। और मैं आपको बताऊँ, विज्ञान ने ये स्वीकार कर लिया है आज कि सांवले रंग की त्वचा को कैंसर होने की संभावना सबसे कम होती है। कारण क्या है? खून में मेलेनिन की मात्रा सबसे परफेक्ट हमारी ही है। इसलिए अपने सांवले होने पे गर्व करो, इसको हीन भावना से मत देखो। और बार बार ध्यान करो कि शंकर जी सांवले, भगवान राम सांवले, श्री कृष्ण सांवले, तो हम गोरे होके करेंगे क्या? हम तो सांवले ही अच्छे हैं। और जब ये बात मन में बैठ जाए कि सांवले अच्छे हैं तो फेयर एंड लवली की ज़रूरत क्या फिर? क्योंकि वो तो गोरा बनाने वाली क्रीम है। हटाओ उसको, सोलह सौ रुपए किलो की फालतू में। तो ये fair and lovely, clear silk, clear tone, Eresme, Emami, Pond's, ये सब हटाओ घर में से। फिर आप बोलोगे जी कौन सी क्रीम लाएँ? कोई मत लाओ, आप जैसे हो बहुत अच्छे हो। लगाना ही है तो देसी गाय का घी चुपड़ लिया करो, सबसे अच्छा। हाँ, उससे अच्छी कोई चीज नहीं। और नहीं तो जैसे हैं वैसे अच्छे हैं। आप इस बात का ध्यान रखो कि दुनिया में किसी भी व्यक्ति के व्यक्तित्व की परीक्षा उसके शरीर के रंग से नहीं होती, उसके काम से होती है, उसके गुण से होती है, उसके स्वभाव से होती है। हर व्यक्ति का व्यक्तित्व नापा जाता है गुण, कर्म, स्वभाव से। वो इस बात से नहीं नापा जाता हाय कितना गोरा है, कोई नहीं कहता। अब कोई मर जाता है हमारे देश में तो उसके बारे में आपस में चर्चा करते हैं तो कहते हैं कितना दयालु था, कितना देशभक्त था, कितना काम करता था समाज का। कभी ये सुना कोई कहता ओ क्या गोरा चिट्टा था, मर गया बेचारा।
कोई नहीं कहता। त्वचा का रंग याद नहीं करते, गुण कर्म स्वभाव याद किए जाते हैं। तो गुण कर्म स्वभाव अपने अच्छे बनाओ, ये फेयर एंड लवली वगैरह की ज़रूरत नहीं। और माताओं बहनों को ज़रूर समझाओ ये बात। उनके दिमाग में ये बात लाओ। मुझे इतना दुख है ये बात कहते हुए कि जब ये विज्ञापन आता है ना फेयर एंड लवली गोरेपन की क्रीम, एक दिन समय आने पर भारत स्वाभिमान की तरफ़ से इस विज्ञापन के खिलाफ मुकदमा करना है सुप्रीम कोर्ट में। क्या मुकदमा करना है? जब बार बार वो टीवी पे दिखाते हैं ना फेयर एंड लवली गोरेपन की क्रीम, एक हफ़्ते में गोरापन आएगा, पंद्रह दिन में आएगा, इक्कीस दिन में आएगा, आप ट्यूबलाइट की तरह से जलने लगेंगे, इतने गोरे हो जाएँगे। जब ये विज्ञापन बार बार आता है ना तो करोड़ों इस देश की काली माँ बहन बेटियों के छाती पर आरी चलती है। ये आप महसूस करने की कोशिश करो। हमारा हिंदुस्तान तो आप जानते हैं 115 करोड़ का है। 50 करोड़ माताएँ बहनें हैं इस देश में। और उस 50 करोड़ माताओं बहनों में लगभग 40 से 45 करोड़ सांवली हैं या काली हैं। उनके दिलों पे कटार चलती है, आरी चलती है, जब वो ये विज्ञापन देखती है कि हाय रे हाय, गोरेपन की क्रीम फेयर एंड लव। और उन माताओं बहनों को क्या लगता है कि गोरे होने से ही फिर ज़िंदगी संवरती है। और मुझे इससे भी ज़्यादा तकलीफ़ है, मैंने पेपर, न्यूज़पेपर की कटिंग काट के रखी है। कई बहन बेटियों ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली क्योंकि उनकी शादी नहीं हुई कालेपन के कारण, सांवलेपन के कारण। तो फांसी लगा के मर गए। हमारे हिंदुस्तान में माँ बहन बेटियों के व्यक्तित्व को रंग से नहीं नापा गया कभी भी। हमने उनके गुण कर्म स्वभाव से नापा है। लेकिन ये विज्ञापन जो आता है रोज फेयर एंड लवली गोरेपन का, ये करोड़ों माताओं की छाती पे आरी चलाता, उनके दिल को चोट पहुंचाता है। उनकी तरफ़ से हमें मुकदमा करना है एक बार और इस कंपनी को कटघरे में खड़ा करना है कि तुम सिद्ध करो तुम्हारी क्रीम में ऐसा क्या है जो किसी को गोरा बना सकता है। कुछ नहीं। इसलिए दिमाग से निकाल दो ये सारी बकवास बात है। तो सारे घर को देखो, सफ़ाई करो, सब कचरा निकालो घर में से। कॉलगेट का क्या है, प्रॉक्टर एंड गैम्बल का क्या है, जॉनसन एंड जॉनसन का क्या, सूची आपको दी गई है, उसको ढूंढ ढूंढ के, देख देख के सामान खरीद के लाओ। मेरा तो आप सबको निवेदन है कि अपने जीवन दर्शन में से ये सूची को फोटोकॉपी करा लो और एनलार्ज कर लो, बड़ा कर दो और अपने के रसोई घर में चिपका दो जाके, क्योंकि रसोई घर है जहाँ बार बार नज़र जाती है हमारी। हमारी माँ, बहन, हमारी बेटी बार बार रसोई घर में काम करती है, उनको ध्यान में आएगा, ये स्वदेशी, ये विदेशी, ये स्वदेशी, ये विदेशी, ये स्वदेशी। अगर ये दिमाग में आने लगा, ध्यान में आने लगा तो फिर बाज़ार से खरीदना भी इन चीज़ों का शुरू होगा। फिर परिणाम क्या होंगे? सारे हिंदुस्तान से स्वदेशी माल खरीदने की मांग खड़ी हो जाए, सारी विदेशी कंपनियों का माल बिकना एकदम से पूरे देश में खत्म हो जाए तो फिर से वो स्वदेशी आंदोलन खड़ा हो जाए जो 1905 में हुआ था, और 1905 के स्वदेशी आंदोलन ने ईस्ट इंडिया कंपनी को यहाँ से भगाया। 2009 के स्वदेशी आंदोलन से ये 5000 विदेशी कंपनियाँ भागेंगी यहाँ से। अब ये कंपनियाँ भागेंगी तो परिणाम क्या होगा? साल का दो लाख बत्तीस हज़ार करोड़ रुपए बचत होगी। वो दो लाख बत्तीस हज़ार करोड़ रुपए से हम कितने कारखाने लगा सकते हैं, आप सोचो। एक छोटी फैक्ट्री लगाएँ जिसमें दस आदमी को रोज़गार मिले तो एक करोड़ रुपए में बन जाती है। दो लाख बत्तीस हज़ार करोड़ रुपए में हर साल दो लाख बत्तीस हज़ार छोटी फैक्ट्रियाँ बन सकती हैं, जिसमें दस दस आदमी को काम मिले तो बीस लाख, सवा बीस लाख लोगों को हम रोज़गार दे सकते हैं एक साल में उतने ही पैसे से। दूसरा फ़ायदा क्या होगा? अगर ये पैसा बचता है विदेशी माल बहिष्कार करके, स्वदेशी माल उपयोग करके तो इस बचे हुए पैसे को अगर हम देश के विकास के लिए उपयोग करें तो कर्ज लेने की ज़रूरत ना पड़े किसी देश से। आपको मैं एक देश का बहुत बड़ा दर्द बताना चाहता हूँ। जितना पैसा हर साल इस देश का विदेश में जाता है, विदेशी कंपनियों की लूट से लगभग उतना ही पैसा हर साल हमको कर्जे में लेना पड़ता है दूसरे देशों से। ढाई लाख करोड़, तीन लाख करोड़ का हर साल कर्ज लेना पड़ता है। अगर हम ये बचा लें तो कर्ज नहीं लेना पड़ेगा। और ध्यान दीजिए, अगर हम कर्ज लेना बंद करते हैं तो हमारा रुपया अमेरिका के डॉलर के बराबर हो जाएगा। आज एक डॉलर में पचास रुपया है, फिर एक रुपए में एक डॉलर हो सकता है। एक रुपए में एक स्टर्लिंग पाउंड हो सकता है, एक रुपए में एक ड्यूश मार्क हो सकता है। अब जरा थोड़ा आगे लेके चलता हूँ कि मान लो रुपया और डॉलर बराबर हुआ तो फिर क्या होगा? तो फिर यह होगा कि जो चीज़ अभी हम बेचकर, जो चीज़ आज हम बेचकर एक डॉलर कमा रहे हैं, फिर उतनी ही चीज़ बेचकर पचास डॉलर कमाएँगे। सोचो आप। अभी हम एक डॉलर की वस्तु बेचते हैं और एक डॉलर में पचास रुपया है, फिर एक डॉलर एक रुपए के बराबर हो जाए अगर हम कर्ज लेना बंद कर दें, क्योंकि रुपए में कर्ज लेना आप बंद कर देंगे, डॉलर का डिवेल्युएशन शुरू हो जाएगा। आप डॉलर में कर्ज ले रहे हैं ना तो डॉलर की डिमांड बढ़ रही है। जिस चीज़ की मांग बढ़ती है, कीमत उसी की बढ़ती है। और जिस चीज़ की मांग घटती है, कीमत उसकी घटती है। तो डॉलर में कर्ज लेते हैं, डॉलर की डिमांड बढ़ती है तो डॉलर की कीमत बढ़ती है। कर्ज लेना बंद कर दें, डॉलर की डिमांड अपने आप कम हो जाएगी, डॉलर की कीमत कम हो जाएगी, रुपए की कीमत अपने आप बढ़ जाएगी। रुपए की कीमत बढ़ते ही एक डॉलर का जो माल हम बेचेंगे, उससे पचास डॉलर हमको कमाई मिलेगी। माने आज हम जितना एक्सपोर्ट करते हैं 200 अरब डॉलर, ये एक्सपोर्ट 200 गुणा 50 अरब डॉलर हो जाएगा सीधे सीधे।
अभी हम ले रहे हैं 200 अरब डॉलर, फिर हो जाएगा दस हज़ार अरब डॉलर। इतने डॉलर्स इस देश में आएँगे कि रख नहीं पाएँगे हम। इस स्वदेशी आंदोलन से कितना बड़ा परिवर्तन होगा देश में, आप सोचो। एक तो विदेशी कंपनी का माल बिकना बंद हुआ वो, दूसरा देश के रुपए में बढ़ोतरी आएगी, डॉलर में कमी आएगी, एक्सपोर्ट ज़्यादा होगा, इंपोर्ट कम होगा, आयात का खर्चा कम, निर्यात की आमदनी ज़्यादा, तो सरप्लस हो जाएगा। और सरप्लस हो गया अगर इस हिंदुस्तान में तो दुनिया का कोई देश हमको रोक नहीं पाएगा। हम अमेरिका के भी आगे जाएँगे और यूरोप के भी आगे जाएँगे। एक छोटी सी बात और कह के मैं खत्म करूँगा। आप में से जो कार्यकर्ता भाई ग्रामीण पृष्ठभूमि के हैं, जो गाँव से आए हैं, उनको भी स्वदेशी आंदोलन चलाना है। उनको स्वदेशी आंदोलन क्या चलाना है? अपने गाँव में विदेशी कंपनियों की सबसे ज़्यादा बिकने वाली जो चीज़ है वो है रासायनिक खाद, जिसको हम यूरिया कहते हैं, डीएपी कहते हैं, सुपर फॉस्फेट कहते हैं, और रासायनिक कीटनाशक जिसको एंडोसल्फान कहते हैं, मेलाथियान कहते हैं, पैराथियान कहते हैं, बेंजीन हेक्साक्लोराइड कहते हैं। तो ये विदेशी कंपनियों के कीटनाशक और रासायनिक खाद ये किसानों के बीच में सबसे ज़्यादा खरीदी जाती है। और एक साल में चार लाख अस्सी हज़ार करोड़ रुपए की खरीदी जाती है रासायनिक खाद और कीटनाशक। माने हमारे किसान हर साल रासायनिक खाद और कीटनाशक खरीदकर विदेशी कंपनियों को चार लाख अस्सी हज़ार करोड़ रुपए दे रहे हैं, ये भी हमको बचाना है। तो क्या करना है? किसानों को समझाना है जाकर गांव-गांव में कि भैया ये रासायनिक खाद विदेशी है, ये मत डालो। तो किसान पूछेगा क्या डालें? तो उससे कहो गोबर की खाद डालो, ये रासायनिक खाद मत डालो। तो किसान पूछेगा जी गोबर की खाद में फ़ायदा कम है, रासायनिक खाद में फ़ायदा ज़्यादा है, तो उसको बड़े प्रेम से समझाना है कि गोबर की खाद में ही फ़ायदा ज़्यादा है, रासायनिक खाद में फ़ायदा तो बहुत कम है, क्योंकि रासायनिक खाद बहुत महँगी मिलती है। पहले एक कट्टा रासायनिक खाद मिलती थी सत्तर रुपए में, अब एक कट्टा रासायनिक खाद मिलती है पौने तीन सौ रुपए में, तीन सौ रुपए में, साढ़े तीन सौ रुपए में, और कभी कभी ब्लैक हो जाए तो पांच सौ रुपए में यूरिया। और हर साल कीमत बढ़ती जाती है। क्यों? क्योंकि ये रासायनिक खाद बनती है उन वस्तुओं से जिनको पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स कहा जाता है, और सारे पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स जिसको नेफ्था कहते हैं वो विदेशों से आता है, इसका पैसा पूरा विदेश में जाता है। किसानों को समझाइए ये कि बहुत महँगी पड़ती है। और इसकी महँगाई पता है दूसरी क्या है? एक बार आपने खेत में एक कट्टा यूरिया डाल दिया तो अगली बार दो कट्टा डालना पड़ेगा, दो बोरे डालना पड़ेगा, और एक बार दो बोरे पड़ गया तो अगली बार तीन बोरे डालना पड़ेगा, एक बार तीन पड़ गया तो फिर चार डालना पड़ेगा। हर बार बढ़ता ही जाता है, बढ़ता ही जाता है, बढ़ता ही जाता है, खर्चा बढ़ता जाता है।
और मालूम है रासायनिक खाद बहुत गर्म होता है। गर्म रासायनिक खाद यूरिया डीएपी आप डालते हैं, मिट्टी पूरी चटक जाती है गर्मी के कारण तो पानी ज़्यादा देना पड़ता है। गोबर की खाद लगा के खेती करें तो गेहूँ की फ़सल लेने में तीन पानी लगता है। यूरिया डीएपी डालकर अगर गेहूँ की खेती करें तो पाँच छह बार पानी लगाना पड़ता है, पानी का खर्चा बढ़ जाता है। और पानी का खर्चा बढ़ेगा तो पानी तो ज़मीन में से ही निकालना पड़ता है। ज़मीन से ज़्यादा पानी निकाल के आप खेतों में डालते रहेंगे तो पानी का तल नीचे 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 होता चला जाता है। पहले पानी 25-30 फुट पे मिलता था, अब पानी 900 फुट तक नहीं मिलता खेतों में। तो किसानों को समझाइए कि यूरिया डालने से बड़ा भारी नुकसान है। एक तो हर साल खाद की मात्रा बढ़ानी पड़ती है, खर्चा बढ़ता है। दूसरा, हर साल पानी की मात्रा बढ़ानी पड़ती है, वो खर्चा बढ़ता है। और जहाँ पानी निकालने के लिए बिजली नहीं है, वहाँ डीजल पंप चलाना पड़ता है तो डीजल का खर्चा बढ़ता है और डीजल कभी भी महँगा होता रहता है। एक जमाने में सात रुपए लीटर मिलता था डीजल, अब पैंतीस रुपए लीटर, दो चार दिन के बाद ये चालीस रुपए लीटर होने जा रहा है। फिर हो सकता है साल डेढ़ साल में सौ रुपए लीटर हो जाए, किसान कहाँ जाएगा, मर जाएगा वो तो डीजल का खर्चा करते करते। और फिर एक और नुकसान होता है कि ये यूरिया डीएपी जब हम खेत में डालते हैं तो मिट्टी में ये केमिकल घुल जाते हैं और मिट्टी में घुल गए तो पौधे की जड़ में आ जाते हैं, पौधे की जड़ से पौधे के तने में आ जाते हैं, पौधे के तने से पौधे के फल में आ जाते हैं, पौधे के फल में आ जाते हैं तो फिर वही फल हम खाते हैं, हमारे शरीर में आ जाते हैं। और हमारे शरीर में अगर ये जहर आ गया तो हमारी माताएँ तो पूतना हो जाती हैं। आपने पूतना की कहानी सुनी? कृष्ण भगवान को जहर पिलाने के लिए आई थी। आज हमारी माताओं के दूध में जहर आ चुका है। अपने अपने बच्चों के लिए वो पूतना की स्थिति में है आज। हमारे देश की कई संस्थाओं ने माताओं के दूध का परीक्षण करवाया है तो माताओं के दूध में वो सारे केमिकल हैं जो यूरिया में हैं। माताओं के दूध में वो सब केमिकल हैं जो कीटनाशक दवाओं में हैं, क्योंकि भोजन हम कर रहे हैं, भोजन के साथ वो शरीर में जा रहे हैं। और यही केमिकल है जो आपको कैंसर पैदा करवा रहे हैं, जो आप में डायबिटीज़ दे रहे हैं, जो आप में हाई ब्लड प्रेशर दे रहे हैं, हाइपरटेंशन दे रहे हैं। 148 किस्म की बीमारियाँ इन जहरों से पैदा होती है। इसलिए किसानों को समझाओ कि ये यूरिया डीएपी का जहर एक तो विदेशी है, ये बंद करो। दूसरा, ये शरीर को नुकसान देता है, इसलिए बंद करो। तीसरा, ये पैसे का नुकसान करता है, इसलिए बंद करो। तो किसान पूछेंगे, भाई क्या करें? तो उनसे कहो, गोबर का खाद डालो।
अब किसान क्या पूछेगा आपको सबसे पहले? वो कहेगा, गोबर के खाद से तो उत्पादन नहीं होता। तो उससे कहो, गोबर के खाद से भी उत्पादन बहुत अच्छा होता है। यूरिया डीएपी से जितना नहीं होता, उससे तो गो, ज़्यादा गोबर के खाद से होता है। मैं तो पिछले बारह तेरह साल किसानों के बीच में काम करता रहा महाराष्ट्र और कर्नाटक में। आप आइए वहाँ देखिए, हज़ारों हज़ारों किसानों ने यूरिया डीएपी बंद करके गोबर का खाद डालना शुरू किया है। और जिस किसान के यूरिया डीएपी के खेत में एक एकड़ में 20 से 25 मीट्रिक टन गन्ना होता था, आज उस किसान के खेत में गोबर का खाद डालने से 90 से 100 मीट्रिक टन गन्ना हो रहा है। कम नहीं होता है। जिन किसानों के खेत में यूरिया डीएपी डालने से एक एकड़ में बारह कुंटल गेहूँ होता था, आज उनके खेत में गोबर का खाद डालने से 20 से 22 कुंटल गेहूँ हो रहा है। जिन किसानों के खेत में यूरिया डीएपी डालने से एक एकड़ में ढाई कुंटल कपास होती थी, आज उन किसानों के खेत में गोबर का खाद डालने से सात कुंटल एकड़ का कपास हो रही है। ऐसे एक नहीं, हज़ारों किसान हैं महाराष्ट्र में, कर्नाटक में, थोड़ा अगर चलेंगे तो छत्तीसगढ़ में बहुत किसान है। बारह साल मैंने बहुत काम किया किसानों के बीच जा जाके उनको ये सब सिखाया। गोबर की खाद से उत्पादन ज़्यादा मिलता है यूरिया डीएपी की तुलना। क्यों मिलता है वो जानना चाहिए। बहुत बहुत बढ़िया बात है, जो आप जान लो तो आप किसानों को समझा सकते। गोबर की खाद जब हम खेत में डालते हैं तो होता क्या है? गोबर जो है ना, कई तरह के जीव जंतुओं का भोजन है। यूरिया जो है वो भोजन नहीं, जहर है। आपके खेत में एक जीव होता है जिसको केंचुआ कहते हैं। केंचुआ को किसी दिन पकड़ना और हाथ पे रखना और उसके ऊपर यूरिया डाल देना। दो चार दाने ही यूरिया डालोगे वो तड़पना शुरू हो जाएगा और एक मिनट में मर जाएगा। हम जब खेत में टनों टन यूरिया डालते हैं ना, करोड़ों केंचुए मार डाले हमने यूरिया डाल डाल के। और केंचुए क्या करते हैं? केंचुए मिट्टी को नरम बनाते हैं, पोला बनाते हैं और उपजाऊ बनाते हैं। केंचुए का काम क्या है? ऊपर से नीचे जाना, नीचे से ऊपर जाना। पूरे दिन में वो तीन चक्कर नीचे ऊपर के लगाता है। नीचे जाएगा फिर ऊपर आएगा, फिर नीचे जाएगा फिर ऊपर आएगा। अब केंचुआ ज़िंदा है तो नीचे जाएगा फिर ऊपर आएगा। केचुआ जब नीचे जाता है तो एक रास्ता बनाते हुए जाता है, ऊपर आता है तो दूसरा रास्ता बनाते हुए आता है। तो परिणाम क्या होता है कि ये छोटे छोटे छिद्र जब मिट्टी में वो केंचुए तैयार कर देता है तो बारिश का पानी इन्हीं छिद्रों में से नीचे एक एक बूंद नीचे रिश्ते हुए तल में जमा होता है। माने वाटर रिचार्जिंग का दुनिया में सबसे ज़बरदस्त काम कोई करता है तो केंचुआ करता है और यूरिया के कारण ये मर जाता है। इसलिए यूरिया डालना माने किसान के लिए आत्महत्या करने के बराबर है।
जिस किसान के खेत में यूरिया डलेगा, केचुआ मर जाएगा। केचुआ मरा तो मिट्टी में ऊपर नीचे कोई जाएगा नहीं तो मिट्टी कठोर होती जाएगी, कड़क होती जाएगी। मिट्टी और रोटी के बारे में एक सत्य है कि इसको फेरते रहो, नहीं तो खत्म हो जाती है। रोटी को फेरना बंद करो, जल जाती है। मिट्टी को फेरना बंद करो, पत्थर जैसी हो जाती है। मिट्टी को फेरने का मतलब समझते हैं? ऊपर की मिट्टी नीचे नीचे की मिट्टी ऊपर ऊपर की नीचे नीचे की ऊपर, ये केचुआ ही करता है और कोई नहीं कर सकता। केचुआ तो किसान का सबसे बड़ा दोस्त है। मैंने इसका हिसाब निकाला था, एक केचुआ साल भर अगर ज़िंदा रहे तो 36 मीट्रिक टन मिट्टी को उठक पटक कर देता है, ऊपर से नीचे नीचे से ऊपर एक केचुआ साल भर में। और उतनी ही मिट्टी को ट्रैक्टर से उलट पलट करना पड़े तो कम से कम 100 लीटर डीजल खर्च होता है और 100 लीटर डीजल छत्तीस सौ रुपए का आता है। माने एक केचुआ हर आदमी का छत्तीस सौ रुपए बचा रहा है। ऐसे करोड़ों केचुए हैं, पता सोचो कितने हज़ार करोड़ रुपए बच रहे हैं इस देश में। इसलिए गोबर का खाद डालने से फ़ायदा क्या होता है? रासायनिक खाद डालो, केचुआ मर जाता है। गोबर का खाद डालो, केचुआ ज़िंदा हो जाता है, क्योंकि गोबर केचुए का भोजन है। केचुए को भोजन मिले तो वो अपनी जनसंख्या बढ़ाता है और इतनी तेज बढ़ाता है कि कोई नहीं बढ़ा सकता। भारत सरकार कहती है, हम दो, हमारे दो, केचुआ नहीं मानता उस बात को। एक एक केचुआ पचास पचास हज़ार बच्चे पैदा करके मरता है। पचास पचास हज़ार। एक जाति का केचुआ तो मैंने देखा एक लाख पैदा करता है बच्चे, तब मरता है। तो वो एक ज़िंदा है, उसने एक लाख पैदा कर दिए, अब वो एक एक लाख, एक एक लाख पैदा करेंगे, करोड़ों केंचुए हो जाएँगे अगर गोबर डालना शुरू किया। और केंचुए ज़्यादा होंगे तो मिट्टी फिर उलट पुलट होने लगेगी, मिट्टी में छिद्र बनने लगेंगे। तो बारिश का जितना भी पानी गिरेगा सब मिट्टी में आ जाएगा, और पानी मिट्टी में गया तो नदियों में बेकार नहीं बहेगा, तो बाढ़ नहीं आएगी, तो समुद्र में फालतू पानी नहीं जाएगा, इस देश का करोड़ों करोड़ों रुपए का फ़ायदा हो जाएगा। इसलिए आप किसानों को समझाओ, गोबर की खाद डालो। फिर कुछ किसान कहेंगे जी उत्पादन होगा क्या? उनसे कहना गारंटी मेरी, गारंटी भारत स्वाभिमान ट्रस्ट की। थोड़े दिन में भारत स्वाभिमान ट्रस्ट की तरफ़ से हम किसानों को कहेंगे कि आप बिंदास गोबर की खाद डालो, गारंटी हमारी, एक ग्राम भी उत्पादन कम नहीं होगा। कैसे कम नहीं होगा? डालने का तरीका है। डालने का तरीका क्या है? अभी किसान गोबर कैसे डालते हैं? गोबर डालते हैं, वो घूरा है, घूरा गाँव में कचरा डालने का, वहाँ गोबर इकट्ठा करते हैं। छह महीने, आठ महीने, साल भर वो सूखता रहता है और सूख सूख के उसकी सारी ताकत निकल जाती है। फिर वो सूखा हुआ गोबर हम डालते हैं, इससे उत्पादन ज़्यादा नहीं आता। गोबर को हमेशा गीला डालना चाहिए, ताज़ा डालना चाहिए। गोबर को अगर पानी में घोल के डालो ना तो वही तीन गुना ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो किसानों को यह समझाओ कि गोबर को सुखा के खेत में ना डालें, उसको पानी में घोल के डालें।
तो कैसे घोलेंगे पानी में, उसका फॉर्मूला लिख लो आप। और जो जो गाँव में जाने वाले कार्यकर्ता है, ये सब किसानों को आप बोलो। कितना गोबर डालना है, कितना पानी उसमें मिलाना है, कितने बीघे के लिए काम में लाना है उसको। अब आपको मैं एक मोटी सी बात बता देता हूँ, एक एकड़ एक एकड़ माने ढाई बीघा, पाँच बीघा नहीं, ढाई बीघा। तो एकड़ ढाई बीघे का हिसाब जोड़कर बताता हूँ। एक किसान को एक बार में एक एकड़ फ़सल के लिए कितना गोबर डालना पड़ेगा? गीला करके डालेंगे तो दस किलो गोबर, बस। दस किलो गोबर, दस किलो गोबर, फिर से सुन लो, दस किलो, ज़्यादा नहीं बोल रहा हूँ, सौ किलो नहीं, दस किलो गोबर एक एकड़ के लिए। डालना कैसे? लिख लो दस किलो गोबर। फिर इसमें चाहिए दस लीटर मूत्र। जिस जानवर का गोबर उसी का मूत्र। गाय का गोबर तो गाय का मूत्र, भैंस का गोबर तो भैंस का मूत्र, बैल का गोबर तो बैल का मूत्र। अब आप बोलोगे गोबर तो इकट्ठा कर लेंगे, मूत्र कैसे इकट्ठा करें? जानवर जो मूत्र देते हैं ना, जहाँ पे आप जानवरों को रखते हो, वहाँ पे पत्थर वत्थर लगा के एक छोटी सी नाली बना लो और उसमें ढाल लगा दो। जितना भी वो पेशाब करेंगे वो नाली में आ जाएगा। नाली के आगे खड्डा खोद दो, वो सारा उसमें जमा हो जाएगा, फिर वो ले लो। और मैं आपको एक अच्छी बात बताता हूँ, जानवरों के मूत्र की कोई एक्सपायरी डेट नहीं है। एक साल, दो साल, तीन साल, पाँच साल, दस साल, बीस साल, पचास साल खराब ही नहीं होता। तो चिंता करने की बात ही नहीं है। तो इकट्ठा होता रहेगा खड्डे में, डालते रहो। तो दस किलो गोबर, दस लीटर मूत्र, ठीक है? फिर इसमें मिलाना है लगभग एक किलो गुड़, आधे से एक किलो गुड़। गुड़ गुड़ तो आप सब जानते हो। एक तो गुड़ होता है जिसको आप खा लेते हो, एक तो गुड़ ऐसा होता है जिसको जानवर खा लेते हैं, और एक गुड़ ऐसा होता है जिसको कोई नहीं खा सकता। गीला गीला, पुराना पुराना, काला काला, वो गुड़ खेत के बहुत काम का है। जो सबसे घटिया गुड़ है, जिसको ना जानवर खा सकते हैं ना आपका, वो खेत के लिए बहुत काम का है। तो वो गुड़ ले लो आधे से एक किलो। गोबर हो गया, मूत्र हो गया, गुड़ हो गया। अब इसमें लगभग एक किलो डालना है दाल का आटा। दाल है ना दाल, अरहर की दाल, मूंग की दाल, उड़द की दाल, चने की दाल, सोयाबीन की दाल, खेसरी खेसारी की दाल, कोई भी दाल, एक किलो उसका आटा। चार चीजें हो गई, गोबर, गोमूत्र, गुड़, दाल का आटा। और इसमें डालनी है एक मुट्ठी मिट्टी।
एक मुट्ठी में आधा किलो या पौन किलो तक मिट्टी आती है। मिट्टी कहाँ से लानी है? आपके खेत के आसपास अगर पीपल का कोई पेड़ है, बरगद का कोई पेड़ है तो उसके नीचे से खोद लो मिट्टी। पीपल के पेड़ के नीचे की या बरगद के पेड़ के नीचे की? पीपल और बरगद के पेड़ के नीचे की ही मिट्टी क्यों खोदना? आपको मालूम है, पीपल और बरगद के पेड़ हर समय ऑक्सीजन देने वाले पेड़ हैं और ज़्यादा ऑक्सीजन देने वाले पेड़ के नीचे जीवाणुओं की संख्या बहुत होती है। तो पीपल और बरगद के पेड़ के मिट्टी में जीवाणु सबसे ज़्यादा होते हैं, यही जीवाणु खेत को चाहिए। तो मिट्टी ले ली, पाँच चीज़ें हो गई, गोबर दस किलो, मूत्र दस लीटर, गुड़ लगभग एक किलो, दाल का आटा एक किलो और मिट्टी लगभग एक किलो। ये पाँचों चीजों मिला दो, घोल दो, हाथ से घोल लेना, खराब नहीं होंगे हाथ, नहीं तो डंडे से घोल देना। एक ड्रम में घोल लेना, प्लास्टिक के ड्रम में घोल लेना, नहीं तो लोहे के ड्रम में घोल लेना। प्लास्टिक का होगा तो अच्छा, लोहे वाला क्षरण ज़्यादा होता है। अब इसको घोल के पंद्रह दिन रख देना, पंद्रह दिन रख देना। घोलने में तकलीफ़ आए तो थोड़ा पानी मिला देना, ज़्यादा मत मिलाना, थोड़ा ही मिलाना। घोल के पंद्रह दिन रख देना। पंद्रह दिन के बाद ये खाद तैयार हो जाएगा। इस खाद में क्या होगा? करोड़ों करोड़ों सूक्ष्म जीवाणु पैदा हो जाएँगे। वो जो मिट्टी डाली ना, मिट्टी के जीवाणु अगर एक लाख हैं तो पंद्रह दिन में वो सौ करोड़ से ज़्यादा हो जाएँगे। ढक के रख लो तो अच्छा है, छांव में रखना सबसे अच्छा, धूप में बिल्कुल मत रखना। पेड़ के नीचे की छांव में रखना, नहीं तो कोई ऐसी जगह रखना जहाँ सूर्य का प्रकाश ना आता हो, और इस पे कपड़ा बाँध दो, ढक्कन लगा दो, जैसे है ढक लो। अब ये पंद्रह दिन में तैयार हो गया, इसमें करोड़ों जीवाणु तैयार हो गए। अब ये जीवाणु घोल, इसको जीवाणु घोल कहते हैं, इसको खेत में डालना है। डालने से पहले इसमें पानी मिलाना है। और पानी कितना मिलाना है? जितना गोबर था उसका दस गुना पानी, दस गुना कम से कम। सौ लीटर पानी, दस किलो गोबर तो सौ लीटर पानी, और ज़्यादा से ज़्यादा पानी मिला सकते हैं तो दो सौ लीटर। तो सौ से दो सौ लीटर पानी मिला लिया। अब ये पूरा परफेक्ट घोल हो गया। इसको एक एकड़ के खेत में छिड़कना है, जैसे पानी छिड़कते हैं ना मिट्टी दबाने के लिए, ऐसे ही छिड़कना है बस। आप इसको छिड़क देंगे तो ये करोड़ों जीवाणु मिट्टी में पहुँच जाएँगे, तो मिट्टी में जीवाणुओं की संख्या बढ़ती जाएगी और मिट्टी में सारा खेल खेलने का काम जीवाणु करते हैं। आपको मालूम है जीवाणु क्या करते हैं? जीवाणु सारा काम करते हैं। पौधे की जड़ को नाइट्रोजन की ज़रूरत है तो ये जीवाणु उपलब्ध कराते हैं। पौधे की जड़ को कैल्शियम चाहिए तो ये जीवाणु उपलब्ध कराते हैं। पौधे की जड़ को आयरन चाहिए तो ये जीवाणु।
माने पौधे को बड़ा होने के लिए जितने भी सूक्ष्म पोषक तत्व चाहिए और फिर वो हमारे शरीर में वास्तव में चाहिए, वो सब इन जीवाणुओं की करामात से ही मिलता है। तो पौधे की जड़ को भरपूर सूक्ष्म पोषक तत्व मिलने लगेंगे, पौधे की बढ़त बहुत तेज होगी और जिस पौधे की बढ़त अच्छी होगी उसका फल अच्छा होगा, जिसका फल अच्छा होगा उसका उत्पादन अच्छा होगा। अब इसमें समय लिख लो, कितनी बार डालना, कब डालना। सबसे अच्छा तरीका यह होता है कि खेत को जब जोतने की तैयारी करें ना, जोतें, बीज डालने से पहले खेत जुताई होती है ना, खेत जुताई करते ही एक दिन डाल दो, आज जुताई किया कल डाल दो, जुताई करके डाल दो, ये पहली बार, ठीक है। फिर इसके डालने के दो तीन दिन बाद या चार दिन बाद या पाँच दिन बाद बुआई कर दो। है कितना डाल सकते हैं बताया ना, एक एकड़ में जितना तैयार हुआ 200 लीटर वो। तो आपने इसको जोत के एक दो दिन में डाल दिया, फिर बीज बो दो, बीज बोने के 21वें दिन में फिर डाल देना। आज बीज बोया तो ठीक 21 दिन बाद एक बार फिर डाल देना। क्या होता है ना, बीज में से अंकुरण होता है और अंकुरण होने के 21वें दिन तक वो मिट्टी की ताकत से बढ़ता है, फिर 21 दिन के बाद वो सूर्य की ताकत से बढ़ना शुरू हो जाता है, फोटोसिंथेसिस जिसको कहते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया। सूर्य ताप से खाना बनाना शुरू कर देता तो बढ़त तेज हो जाती है। तो और आप मोटी सी एक बात याद रखो कि हर 21वें दिन पर डाल देना। आज डाला, 21 दिन बाद डाला, फिर 21 दिन बाद डाला, फिर 21 दिन बाद डाला। तो एक फसल अगर आप समझ लो चार महीने की है तो लगभग पाँच बार डालना पड़ेगा। कोई फसल छह महीने की है तो सात आठ बार डालना पड़ेगा। आठ महीने की है तो दस एक बार डालना पड़ेगा। अब इसमें खर्चा क्या है? जानवर अगर घर के हैं तो गोबर फोकट का, मूत्र फोकट का, गुड़ मैं कह रहा हूँ सबसे सड़ा हुआ जिसको फेंक देते हैं वो भी फोकट में मिल जाएगा। पानी तो फोकट का है ही, थोड़ा दाल वाल लेना पड़ेगा तो उसका खर्चा आएगा, लेकिन किसान अगर दाल पैदा करता है तो वो भी घर की हो जाएगी। माने खाद बनाने का खर्चा लगभग शून्य आएगा, मेहनत लगेगी, पूंजी में पैसा कम से कम खर्च होगा। और ये खाद जो तैयार होगी इसमें जबरदस्त क्वालिटी है, क्योंकि इसमें कैल्शियम भरपूर, आयरन भरपूर, फास्फोरस भरपूर। क्या क्या इसमें है? गोबर है, गोबर में कैल्शियम है, आयरन है, सल्फर है, सिलिकॉन है, कोबाल्ट है, मैग्नीशियम है, मैग्नीज है, अठारह सूक्ष्म पोषक तत्व हैं जो चाहिए मिट्टी को। फिर गुड़ है, गुड़ में जबरदस्त फास्फोरस है, गुड़ में जबरदस्त कैल्शियम है, फिर मूत्र में ये सब है। तो जो सूक्ष्म पोषक तत्व तो हमें चाहिए वही मिट्टी को चाहिए, वो सब इस खाद में भरपूर है, यूरिया में नहीं है, डीएपी में नहीं है। यूरिया में कैल्शियम नहीं है, डीएपी में कैल्शियम नहीं है, और कैल्शियम सबसे प्रमुख आधार है मिट्टी के लिए, क्योंकि खेत में कैल्शियम होगा तो पौधे में होगा, पौधे में होगा तो फल में होगा, फल में होगा तो भोजन में होगा, भोजन में होगा तो शरीर में होगा, शरीर में होगा तो हड्डियाँ मज़बूत हड्डियाँ मज़बूत तो शरीर मज़बूत। ये सारा साइकिल इसी कैल्शियम के उस पे है। तो ये तो गोबर की खाद से ही मिलेगा, यूरिया डीएपी से मिलने ही वाला नहीं है। तो किसान को ये समझाइए आप। अब आपको समझ में आ गया हर 21 दिन में डालना है, ज़बरदस्त फ़सल आएगी। पहली बार जब आप डालोगे ना तो किसान थोड़ा झिझक करेगा, उसको भरोसा नहीं है, विश्वास नहीं है, तो उसको कहना कि भाई तुम डालो, नुकसान तुम्हारा नहीं होगा। मैंने बहुत किसानों का हिसाब निकाला है, खराब से खराब खेत में जब गोबर का खाद डालते हैं ना तो गेहूँ का उत्पादन पहले साल की तुलना में थोड़ा ही कम आता है, लेकिन उत्पादन जितना कम आता है उससे ज़्यादा खर्चा बच जाता है, तो वो बराबर मामला बैठता है। हम यूरिया डीएपी में खर्चा करते हैं हज़ारों रुपए का, तब उत्पादन लेते हैं, यहाँ खर्चा ही नहीं है, थोड़ा उत्पादन कम भी हुआ तो फ़ायदा ही है, नुकसान कुछ नहीं, इसलिए किसी किसान का नुकसान नहीं। और दो तीन साल लगातार आपने डाल दिया तो उत्पादन बढ़ना शुरू हो जाता है, लगातार बढ़ता है। और 10-12 साल में तो कई खेत ऐसे हैं जहाँ उत्पादन सीधे डबल हो जाता है, 100% की बढ़ोतरी हो जाती है। नहीं नहीं, छानने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही डालो, उसमें जितना कचरा है सब खेत में जाने दो, क्योंकि कचरे में जीवाणुओं की संख्या और तेज़ी से बढ़ेगी, छानने की ज़रूरत नहीं है। अब आप डालोगे कैसे, ये प्रश्न है। तो उसके लिए चार विधि है। पहली विधि ये है कि सीधे डब्बा लो और छिड़काव करो खेत पे, भरो और छिड़क दो, भरो और छिड़क दो। अब कहोगे जी खेत बहुत बड़ा है, ये तो नहीं चल सकता, तो दूसरा तरीका बताता हूं। खेत में पानी लगाते हैं ना, पानी में डाल दो। नाली में से पानी जा रहा है ना, एक टंकी में भर के ये खाद रख दो, उसमें नल लगा दो, टोटी खोल दो, टपक टपक पानी में गिरता रहेगा, खेत में चला जाएगा। ये दूसरा तरीका। तीसरा तरीका ये है कि अगर किसी के घर में जानवरों की संख्या ज़्यादा है तो गोबर ज़्यादा होगा उसके पास, तो थोड़ा सा गोबर तो इसमें इस्तेमाल हुआ, बचे हुए गोबर का क्या करेंगे? तो बचा हुआ गोबर अगर सूखा है तो उसको इसी में डाल देना, पंद्रह दिन के बाद 200 लीटर पानी मिला के, तो वो गोबर भी गीला हो जाएगा। गीले गोबर के लड्डू बना लो और लड्डुओं को खेत में फेंक दो, तो खाद पहुँच जाएगा। और एक तरीका है, खेत में से मिट्टी खोद लो, मिट्टी खोद लो, मिट्टी में ये पूरा घोल मिला दो, मिट्टी गीली हो गई, मिट्टी के लड्डू बना लो, लड्डुओं को खेत में फेंक दो, तो खाद पहुँच जाएगा। तो पानी के साथ दे सकते हैं, छिड़क के डाल सकते हैं, गोबर या मिट्टी को लड्डू बना के डाल सकते हैं। और एक आखिरी तरीका है, स्प्रे मशीन अगर अपने पास है तो उसका आगे से नोजल निकाल दो, नोजल निकाल दो, फिर उससे स्प्रे कर दो। अब इसमें ध्यान ये रखना है कि ये फ़सल पे स्प्रे नहीं होगा, ये ज़मीन पे होगा, मिट्टी पे होगा। फ़सल पे डालने से फ़ायदा नहीं मिलेगा, मिट्टी में डालना है इसको। तो अगर फ़सल ऊँची है, तब कैसे डालेंगे? तब तो पानी लगाओगे, तभी डालना सबसे अच्छा है। इसमें एक तरीका यह है कि खेत का मुहाना होता है ना, जहाँ से पानी घुसता है, वहाँ एक आदमी को बिठा दो, डब्बा लेके पटक, पटकता रहेगा, उसमें पानी के साथ जाता रहेगा। और पानी के साथ पूरे खेत में बराबर मात्रा में जाता है और रिज़ल्ट उसका सबसे अच्छा आता है। और एक तरीका है इसको डालने का। अगर आपके घर में गोबर का वो बनाते हैं ना, क्या कहते हैं उसको, कंडा कहते हैं, उपला कहते हैं, क्या कहते हैं? कंडा, उपला जो भी कहते हैं, उसको जलाते हैं। जलाने के बाद राख निकलती है ना, वो राख इकट्ठी कर लो और ये घोल और राख मिला दो और फिर लड्डू बन जाएँगे, फिर खेत में छिड़क दो। तो इसका तो ज़बरदस्त उत्पादन आता है, क्योंकि जो राख है ना, इसमें कई केमिकल अतिरिक्त हैं, जो गोबर और गोमूत्र से भी ज़्यादा है। तो ये तरीका समझ में आ गया? हर 21 दिन पे डालेंगे। चार महीने की फ़सल है तो पाँच छह बार डालना पड़ेगा, छह महीने हैं तो सात आठ बार। इसी तरह से पूरी खेती होती रहेगी। गोबर किसी भी जानवर का, गाय का हो, भैंस का हो, बैल का हो, बकरी बकरे का हो, गधे घोड़े का हो, हाथी ऊँट का हो, कोई भी हो, सब चलेगा। मूत्र भी किसी जानवर का, ठीक है? और आधा आधा मिले तो वो भी चलेगा। गाय का आधा ले लिया, भैंस का आधा, किसी के पास गाय नहीं हो, किसी के पास भैंस नहीं हो, एक एक गाय एक एक भैंस और खेत बड़ा है तो आधा आधा सब मिक्सिंग करके चलेगा। बस एक ही सावधानी रखना कि जो जो गाय का गोबर लो तो वो देशी गाय हो तो अच्छा होगा। जर्सी का फ़ायदा पूरा नहीं करेगा। और जर्सी का ही गोबर है तो उसमें देशी का मिला लेना, नहीं तो कोई फ़ायदा नहीं करेगा। जर्सी गाय है उसका गोबर है, उसमें देशी गाय का एक दो किलो गोबर मिला लेना, वो वैसे ही काम करता है जैसे सौ किलो दूध में एक चम्मच दही डालो तो पूरा दूध दही हो जाता है। वैसे ही सौ किलो जर्सी गाय के गोबर में एक किलो देसी का डाल दो तो देशी गाय के जीवाणु अपनी संख्या अपने आप बढ़ा लेते हैं। और धीरे धीरे मेरी बात मानो तो जर्सी गाय बेचते जाना, देशी लेते जाना, क्योंकि ये जर्सी गाय के दूध में दम नहीं है। आपको मालूम नहीं है, दुनिया में भारत को छोड़कर जर्सी गाय का दूध कोई देश नहीं पीता। डेनमार्क में सबसे ज़्यादा जर्सी गाय है, डेनमार्क वाले दूध ही नहीं पीते। क्यों नहीं पीते? कैंसर होने की संभावना है जर्सी गाय के दूध से। घुटनों का दर्द तो तुरंत हो जाता है बड़ी बड़ी बीमारियाँ होती हैं। और जर्सी गाय को एक खतरनाक बीमारी होती है, मैड काउ डिसीज। उस बीमारी के चक्कर में दूध भी उसका प्रदूषित होता है। इसलिए जर्सी का दूध दुनिया में कोई नहीं पीता। डेनमार्क की सरकार तो दूध ज़्यादा होने पर समुद्र में फिकवा देती है।
आपको सुनकर हैरानी होगी, डेनमार्क में दूध बहुत है, चाय बिना दूध की पीते हैं सबके सब, क्योंकि वो दूध उनको खराब लगता है। तो जर्सी गाय बेच के देशी लेते जाना, भैंस हो तो उसका तो चल जाएगा, बैल का चल जाए। अब एक आखिरी चीज़ और बता दूँ, उसको आप लिख लो। ये तो हुआ खाद। अब किसान कहेगा कीड़ा लग गया तो कीड़ा लग सकता है ना, तो उसका भी एक फॉर्मूला लिख लो। कीड़ा अगर लगता है, कीट लगता है, तो उसकी दवा भी हम खुद बना के छिड़क सकते हैं, पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं। कीड़ा मारने की दवा कैसे बनेगी? 20 लीटर जानवरों का पेशाब ले लो, गाय का, बैल का, भैंस का, 20 लीटर, ठीक है। ये एक एकड़ के लिए बता रहा हूँ। फिर इसमें ढाई तीन किलो नीम के पत्ते की चटनी डाल देना। नीम के पत्ते की चटनी, नीम का पत्ता है, पीस के चटनी बना के डाल देना, ढाई तीन किलो। और आकड़ा देखा है, आकड़ा, आकड़ा के पेड़ के पत्ते की भी चटनी डाल देना ढाई तीन किलो। आकड़ा, आक कहते हैं आक, कुछ लोग अकौआ कहते हैं उसको, आक, आकड़ा, अकौआ, हाँ वही जो हनुमान जी पे चढ़ाते हैं, जिसमें सफेद सफेद दूध निकलता है। और एक तीसरा पत्ता है, सुनो सुनो भाई, एक तीसरा पत्ता है बेशरम। बेशरम जो है ना, अक्सर गाँव में घुसते हैं ना, तो दोनों तरफ़ किनारे किनारे लगा रहता, पान के जैसा पत्ता, बैगनी रंग का फूल आता है, उसमें ना खुशबू होती है ना कुछ होता है, बिना पानी के बिना बीज के होता है, इसलिए बेशरम कहते हैं। तो दो ढाई किलो ले लो। और एक पत्ता है आपके गाँव में अगर मिले तो सीताफल का पत्ता, शरीफा जिसको कहते हैं, सीताफल शरीफा, उसका पत्ता दो ढाई किलो ले लो। और अगर गाँव में मिल जाए ना तो वो घास आती है ना, कांग्रेस घास, उसको चटनी बना के डाल दो दो ढाई किलो। और इसमें थोड़ा सा खूब तीखी लाल मिर्च हो, हरी मिर्च हो, तो वो पीस के डाल दो ढाई तीन सौ ग्राम। लहसुन पीस के डाल दो आधा किलो के करीब। गाजर घास, वही वही। और मैं आपको एक मोटी सी बात बताता हूँ, वो याद रखो। जिन जिन पत्तों को गाय नहीं खाती, फिर से सुनो, जिन जिन पत्तों को गाय नहीं खाती और आपके गाँव में उपलब्ध है, वो सब पत्ते पीस के डाल दो इसमें।
गाय को खिला के देख लो, खा रही है तो नहीं डालना, नहीं खा रही है तो पीस के डाल देना है। मोटी बात याद रखो। तो तीन चार तरह के पत्ते डाल दिए, थोड़ा लहसुन डाल दिया, थोड़ा मिर्ची डाल दी 20 लीटर मूत्र में डाल के इसको उबालना है, गर्म करना। उबाल के ठंडा कर लो, ठंडा करके 200 लीटर पानी मिला दो। अब ये दवा तैयार हो गई कीटनाशक। इसको स्प्रे कर दो किसी भी फ़सल पे। तो 48 घंटे माने दो से तीन दिन में सारे कीट खत्म कर देता है। एक पैसे का खर्चा नहीं होता, बाज़ार से कुछ नहीं लाना पड़ता। ये हर फ़सल में काम आता है, गेहूँ में, चावल में, चने में, दाल में, मटर में, गन्ने में, हर तरह की फ़सल में ये उपयोग हो सकता है। तो कीटनाशक दवा बनाने का आपको मालूम, खाद बनाने का आपको मालूम। अब यूरिया, डीएपी और एंडोसल्फान गांव-गांव से हमें बंद कराना है। चार लाख अस्सी हज़ार करोड़ रुपए किसानों का बचाना है, दो लाख बत्तीस हज़ार करोड़ रुपए शहर वालों का बचाना है। ये दोनों मिला दें तो करीब सात आठ लाख करोड़ रुपए देश का हम बचा सकते हैं स्वदेशी आंदोलन की ताकत से। और बाहर से जो इंपोर्ट हो रहा है करीब सात लाख करोड़ का, अगर पक्के स्वदेशी वाले लोग हो जाएँ तो इंपोर्टेड चीज़ें भी बंद हो सकती हैं, चौदह लाख करोड़ का फ़ायदा। माने इतना बड़ा फ़ायदा हम पूरे देश को दे सकते हैं अपने स्वदेशी आंदोलन और अभियान से। इसलिए स्वदेशी आंदोलन और अभियान को गांव-गांव जाके चलाना है और आपको इसके लिए उस जमाने में लोकमान्य तिलक ने जैसा परिश्रम किया, महात्मा गांधी ने जैसा परिश्रम किया, विपिन चंद्र पाल ने जैसा परिश्रम किया और क्रांतिवीरों ने जैसे परिश्रम किया, वैसा ही परिश्रम आपको करना है। ताकि क्या होगा, जैसे आज हम लोकमान्य तिलक का नाम याद रखते हैं अपने देश के लिए, अपनी सभ्यता के लिए, अपनी आजादी के लिए, वैसे ही आपका नाम आने वाली पीढ़ियाँ याद रखेंगी इस देश के दूसरे स्वदेशी आंदोलन के लिए। ऐसा कहकर मैं आपका आभार व्यक्त करता हूँ। बहुत बहुत आपको धन्यवाद देता हूँ।